क्या इंग्लिश बोलना सीखने के लिए tense आना जरूरी है? 100% यस। इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति बिना tense सीखे इंग्लिश बोल ही नहीं सकता। अब अगर आप ये कहेंगे कि सर वो अमेरिका और इंग्लैंड वाले लोग तो इंग्लिश बोलना सीख जाते हैं, भले उन्हें tense नहीं आते, वो तो बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमें हिंदी बोलनी आ जाती है, भले हमें लिखनी आए ना आए, पढ़े पढ़ना आए ना आए, क्योंकि ये हमारी मातृभाषा है। उसी तरह से वो उनकी मातृभाषा है, इसलिए उनको बचपन से ही सुन सुनकर वो भाषा आ जाती है। लेकिन जब भी किसी व्यक्ति को किसी दूसरी लैंग्वेज को सीखना है तो उस लैंग्वेज की ग्रामर उसको आनी चाहिए, और tense किसी भी लैंग्वेज की ग्रामर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और tense इंग्लिश की एक तरह से रीढ़ की हड्डी समझो आप। इसीलिए ये जो इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स है इसमें हमें बोलना सीखना है, लेकिन हमें बेसिक ग्रामर आनी चाहिए ताकि हम सेंटेंस को बना पाएं जब भी हमारा मन हो। अब ऐसा तो है नहीं कि आपके मन में एक सेंटेंस आया कि इस सेंटेंस को बनाता हूं और आप गूगल में सर्च करेंगे कि इस सेंटेंस को कैसे बनाते हैं, या फिर आप किसी को फोन करके पूछेंगे कि बताओ कैसे बनाया जाएगा। आपके दिमाग में खुद प्रोसेसिंग होनी चाहिए कि आपके मन में आया कि इस सेंटेंस को मैं कैसे बनाऊं, मैं ऐसा बोलना चाहता हूं, और तुरंत आपको ये ध्यान आ जाए कि ये सेंटेंस इस हिसाब से बनेगा, इस कैटेगरी का है, इस रूल के हिसाब से बनेगा। ठीक है, तो इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स में मैं आपसे ये कह सकता हूं कि जो बेसिक ग्रामर है उसमें tense इंपॉर्टेंट है। और ग्रामर यूं तो बहुत वास्ट है, हमें सारी ग्रामर नहीं पढ़नी है, लेकिन हमें क्या पढ़ना है, पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि सेंटेंस बनाने के लिए समझो 100% इंग्लिश को कवर करते हैं। कौन-कौन से टॉपिक्स हैं? सिंपल सेंटेंस जिनमें सब्जेक्ट किसी काम को करता नहीं है, tense के सेंटेंस जहां पर सब्जेक्ट किसी काम को करता है, कॉजेटिव वर्ब्स जहां पर सब्जेक्ट काम को करता नहीं करवाता है। कौन से होती हैं causative verbs? Get, make, let, help, have. Modal verbs जैसे can, could, should, may, might, must, would. और पैसिव वॉइस। इंग्लिश स्पीकिंग में पैसिव वॉइस से भी सेंटेंस को बनाने की जरूरत पड़ जाती है। तो ये जो बेसिक ग्रामर है हम इसको स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे और उसके बाद हमें प्रैक्टिस भी करनी है और फिर स्पीकिंग पे आना है। तो आज का ये जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं सभी tenses को कवर करूंगा और आपको कई रूल्स बताऊंगा और उनके एक्सेप्शनल केसेस भी बताऊंगा। तो अगर आपको ये लगता है कि मुझे तो tense आता है, आप देखिए वीडियो को, आपको खुद महसूस होगा कि आपको tense कितना आता था। ये शुरुआत करते हैं इस टॉपिक की, इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को ध्यान से एंड तक आपको देखना है। कोई भी सेंटेंस tense का सेंटेंस तभी कहा जाएगा जब उस सेंटेंस में सब्जेक्ट किसी न किसी काम को करता हुआ बताया जाएगा। काम का मतलब किसी न किसी क्रिया को। जैसे मैं आपसे कहूं मैं खेल रहा हूं, सब्जेक्ट हूं मैं, और मैं क्या काम कर रहा हूं? खेलने का। तो मैं खेल रहा हूं, यहां पर मैं किसी काम को कर रहा हूं, तो ये सेंटेंस एक tense कैटेगरी का सेंटेंस है। जैसे मैं खेलता हूं, मैं खेलूंगा, मैं खेल चुका हूं, मैं खेल चुका था, मैंने खेला, मैं खेलूंगा, मैं सुबह से खेल रहा हूं। इन सभी सेंटेंसेस में आप देख रहे हैं मैं हूं सब्जेक्ट और मैं किसी न किसी काम को करता हूं, कर चुका हूं, कर रहा हूं, करूंगा, इस तरह से बताया गया है। तो ये सभी सेंटेंस होंगे tense के सेंटेंस। Tense के सेंटेंस तीन टाइम में कहे जाते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। ठीक है, और हर टाइम में चार चार कैटेगरीज हैं, इंडेफिनिट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसीलिए हम कह देते हैं कि यह है present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. इसी तरह से पास्ट की भी चार कैटेगरीज, उसी तरह से फ्यूचर की भी चार कैटेगरीज। हर कैटेगरी की पहचान आपके सामने लिखी है। हर कैटेगरी में कौन सी ऑक्सिलरी वर्ब यूज होगी ये भी लिखा है। लेकिन सिर्फ इतने से काम नहीं चलता है। इसके अलावा जैसे Past Indefinite Tense में यूज टू और वुड की एंट्री हो जाना, या फिर फ्यूचर Tense के सेंटेंसेस में विल की जगह वुड का यूज हो जाना, या फिर परफेक्ट कंटिन्यूअस tenses में सिंस फॉर का यूज होना, लेकिन फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में सिंस फॉर के अलावा फ्रॉम का यूज होना। तो आज की इस वीडियो में एक एक करके हम सबको देखेंगे। सबसे पहले चलते हैं present indefinite tense पे। प्रेजेंट के इंडेफिनिट टेंस की पहचान होती है ता ते ती, और चूंकि ये प्रेजेंट है इसलिए ता ते ती के बाद है, हैं, हो, हूं आ सकता है। इंपॉर्टेंट ये है समझना कि ता ते ती जब हम कह रहे हैं तो क्रिया, उस सेंटेंस की जो भी क्रिया होगी उसके साथ में ता ते ती लग के आएगा। जैसे मैं जाता हूं, जाना ये क्रिया है, उसके साथ में लग के आया ता, जाता, है ना, जाना क्रिया है, जाता बोल दिया। अ, वो मुझसे मिलता है, मिलना, मिलना क्रिया है, वर्ब है, उसके साथ में ता लग गया, वो मुझसे मिलता है, वो मुझसे मिलती है, हम आपसे मिलते हैं। तो ताते ती के साथ है, हैं, हो, हूं जब सेंटेंसेस में आता है तो वो सेंटेंस होते हैं प्रेजेंट के इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंस। इसके रूल्स क्या हैं आपके सामने लिखे हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस, सकारात्मक वाक्य जिनमें नहीं का प्रयोग नहीं होता।
नेगेटिव सेंटेंस जिनमें नहीं का प्रयोग होता है और नहीं की वजह से ही यहाँ पर नॉट भी आ रहा है। इंटेरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक, जहाँ पर क्वेश्चन मार्क आपको सेंटेंस में दिखेगा, सेंटेंस में कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेगेटिव इंटेरोगेटिव यानी प्रश्न भी पूछा जाएगा और सेंटेंस नेगेटिव भी होगा। ठीक है, इनके रूल्स देखिए। सबसे पहले एक चीज को आपको पता होना चाहिए जब भी आप किसी सेंटेंस को बनाएँगे, सब्जेक्ट। ये जो सब्जेक्ट है इसके हिसाब से ही चीजें आगे चलती हैं। और सब्जेक्ट क्या होते हैं? या तो सिंगुलर या प्लूरल। सिंगुलर मतलब एक है जो सिंगुलर, एक से ज्यादा है प्लूरल। और ये जो सिंगुलर और प्लूरल हैं ये या तो फर्स्ट पर्सन होंगे, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन। आई, आई मतलब मैं, आई एक फर्स्ट पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, वी एक फर्स्ट पर्सन प्लूरल सब्जेक्ट है, यू हमेशा सेकंड पर्सन सब्जेक्ट है और हमेशा ही प्लूरल माना जाता है, इसका कोई सिंगुलर फॉर्म नहीं मानी जाती। और ये जो जितने भी सब्जेक्ट हैं, he, she, this, that, it, या कोई भी singular noun, singular noun, noun का मतलब नेम, सिंगुलर मतलब कोई एक, किसी एक व्यक्ति का नाम, किसी एक जगह का नाम, किसी एक चीज का नाम, ये सभी नाउन है। अगर एक है तो सिंगुलर, एक से ज्यादा है तो प्लूरल। ये सभी हैं थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट, ये सभी हैं थर्ड पर्सन के प्लूरल सब्जेक्ट। अब चूँकि सब्जेक्ट के हिसाब से ही आगे चीजें होंगी, इसलिए मैं आपको ये बता दूँ, इस tense में डज और डू का यूज किया जाता है, लेकिन अफर्मेटिव सेंटेंस में नहीं, नेगेटिव सेंटेंस में, नेगेटिव में, इंटरोगेटिव में या नेगेटिव इंटरोगेटिव में। कहाँ पर डज का यूज होता है, कहाँ पर डू का, यह समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में हमेशा ध्यान रखिए यूज होगा डज। और इसके अलावा बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर हो, चाहे वो फर्स्ट पर्सन का प्लूरल हो वी, या सेकंड पर्सन हो यू, या फिर थर्ड पर्सन के जितने भी प्लूरल सब्जेक्ट होंगे, इन सभी के साथ में क्या लगेगा? डू। कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, कहते हैं सिंगुलर में डज लगता है, प्लूरल में डू लगता है। नहीं, अगर सिंगुलर में डज लगता है तो फिर तो आई के साथ भी डज लगेगा, लेकिन आई के साथ कभी डज नहीं लगता है। यह हमेशा ध्यान रखना है। डज का यूज केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में और डू का यूज बाकी सभी सब्जेक्ट्स के साथ। ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब आ जाइए स्ट्रक्चर्स पे। अफर्मेटिव सेंटेंस जब हम बनाते हैं।
सबसे पहले हम लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद उस सेंटेंस में जो भी वर्ब है, जो भी क्रिया है, उसकी फर्स्ट फॉर्म। इस tense में वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का ही यूज किया जाता है और इस बात को मैं आपको बहुत डिटेल में समझा रहा हूं बच्चों की तरह। इसी तरह से आपको सीखना है ताकि आप कोई गलती ना करें। अब आ जाते हैं एस ई एस पे। देखिए, सेंटेंस में जो भी वर्ब है, जो भी क्रिया है, उसके साथ में एस या ई एस लग जाता है। लेकिन कब लगाया जाता है? जब सब्जेक्ट हमारा हो थर्ड पर्सन सिंगुलर। अगर हमारा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इनमें से कोई, ठीक है, ही है, शी है, दिस है, दैट है, इट है, कोई भी एक सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर प्रोनाउन है, ऐसे में अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो मैं क्या करूंगा, क्रिया के साथ, वर्ब के साथ एस लगा दूंगा या फिर ई एस लगा दूंगा। अब सवाल यह है कि कहां पर मैं एस लगाऊंगा और कहां पर मैं ई एस लगाऊंगा। 99% केसेस में तो आप एस लगा देते हैं। जैसे वो खेलता है तो खेलने को प्ले कहते हैं, प्ले के साथ लगा देते हैं एस। लेकिन कुछ ऐसे केस हैं जहां पर वर्ब के साथ क्या लगता है, ई एस। कहां पर लगता है, एक हिंट के तौर पे अगर आप देखें, जब भी किसी वर्ब के एंड में होता है ओ तो ई एस लगता है और हम कह देते हैं गोज। एक्स होता है जब किसी वर्ब के एंड में मिक्स, ये क्रिया है, मिक्स मतलब मिलाना, एक्स आ गया जब भी किसी क्रिया के एंड में ई एस लग जाता है और हम कह देते हैं मिक्सेस। मिस, डबल एस आता है जिस वर्ब के एंड में ई एस लगता है उसके साथ। जिस भी क्रिया के एंड में एस एच आता है ई एस लगता है उसके साथ। तो ये हैं चार आपको रूल्स, थोड़ा सा अगर आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं। जैसे जैसे आप सेंटेंसेस को बनाएंगे आपको चीजें याद हो जाएंगी। तो ये है। अब थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग चीज आपके सामने आएगी। आप देख रहे हैं ट्राई, ये भी एक वर्ब है, अप्लाई भी एक वर्ब है, एंजॉय भी एक वर्ब है। एंजॉय मतलब मजे करना, एंजॉय करना, प्ले मतलब खेलना। आप देख रहे हैं कि यहां पर वाई से एंड हो रहे हैं ये वर्ब्स, लेकिन इनके साथ में लग रहा है एस। जबकि यहां पर क्या हो रहा है कि ट्राई को, अगर ट्राई के साथ मेरे को एस लगाना है तो वाई को कट कर रहे हैं और ट्राइस बना दे रहे हैं, टी आर आई ई एस। और यहां पर भी अप्लाई में वाई को कट कर रहे हैं और अप्लाइज बना दे रहे हैं। तो एक्चुअली होता क्या है, ऐसा कहा जाता है कि वाई से पहले अगर कोई वॉवल है यानी स्वर है, जैसे ओ, ए, ए ई आई ओ यू, ये वॉवल होते हैं। जब भी वॉवल हो वाई से पहले, ऐसे में आप सीधा सीधा बस एस लगा देंगे और आप कह देंगे एंजॉय से प्लेस। लेकिन अगर वाई से पहले कोई कॉन्सोनेंट है जैसे आर या एल, ऐसे में आप वाई को हटाएंगे और आई ई एस लगा देंगे और तब यहां पर यूज करेंगे। ठीक है, ये सब प्रैक्टिस से आएगा।
तो ये है अफर्मेटिव का रूल। अब देखिए नेगेटिव का रूल है सब्जेक्ट, उसके बाद डज या डू का यूज करेंगे। डज का यूज कब करेंगे? जब सब्जेक्ट क्या होगा, थर्ड पर्सन सिंगुलर, और बाकी सभी केसेस में डू। उसके बाद आप नॉट का यूज करेंगे, फिर वर्ब की first form, objective part. Interrogative sentence की शुरुआत हमेशा ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर से होती है, जैसे what, why, where, how, which, ठीक है। उसके बाद आती है जो भी उस सेंटेंस की ऑक्सिलरी वर्ब है, डज या डू। ऑक्सिलरी वर्ब कह सकते हो या हेल्पिंग वर्ब भी कह सकते हो आप। उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्टिव पार्ट और question mark. Negative interrogative sentence में हमेशा ध्यान रखिए, बिल्कुल इंटेरोगेटिव की तरह बनता है, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद नॉट का यूज हो जाता है। यह हमेशा का रूल है। स्पेशल केस, जैसे मैंने आपको सिंपल सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स में बताया था, ये स्पेशल केस तब यूज होते हैं जब सेंटेंस में सब्जेक्ट ही पूछा जाता है। यानी सब्जेक्ट देखिए कहीं पे आप देख रहे हैं सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है, यानी जब आपसे क्वेश्चन ही पूछा जाता है और W H family member subject को ही रेफर करती है। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है कोई बात नहीं, अभी आपको सब समझ में आएगा जब सेंटेंस आपके सामने आएंगे। जब सेंटेंस में सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जाता है, ऐसे केस में स्पेशल केस कहते हैं, और वहां पर इंटरोगेटिव और नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने का रूल थोड़ा सा डिफरेंट होता है। और ये रूल कुछ वैसा ही होता है जैसा अफर्मेटिव का। ये देखिए यहां पर सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो सब्जेक्ट ही इसमें डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर होगा, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद वैसे ही एस ई एस का यूज, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, और ये देखिए नेगेटिव की तरह ही बन रहा है। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस काफी हद तक नेगेटिव की तरह ही बनते हैं। अभी एग्जाम्पल्स आपके सामने आएंगे। तो सबसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं, रवि इस कुर्सी को घसीटता है। आपको इस सेंटेंस को देख करके आपको क्लियर हो गया कि इस सेंटेंस में कहीं पे नॉट नहीं है तो ये नेगेटिव नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो ये इंटरोगेटिव नहीं है। ये सेंटेंस एक अफर्मेटिव सेंटेंस है। मेरा सब्जेक्ट कौन है? सब्जेक्ट वो होता है जो किसी काम को करता है। रवि इस कुर्सी को घसीटता है, घसीटने का काम रवि करता है, इसलिए रवि सब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट हो गया रवि। अभी शुरुआत में पहली tense को बड़े ध्यान से समझना है ताकि आगे चीजें आसान हो जाएं। रवि लिख दिया, ठीक है, सब्जेक्ट है रवि। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब क्रिया है यहां पर घसीटना। घसीटने को क्या कहते हैं? घसीटने को कहते हैं drag, D R A G, drag. तो मैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख दूंगा ड्रैग।
ये मैंने लिख दिया। अब उसके बाद एस ई एस का यूज क्या मैं इसके साथ करूं या ना करूं, ये एक सवाल है। मैं कब करूंगा? जब मेरा सब्जेक्ट होगा थर्ड पर्सन सिंगुलर। तो देखिए क्या आपका सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है? ये देखिए, ये तो कुछ नहीं है रवि। रवि क्या है? एक सिंगुलर नाउन है, यानी किसी एक व्यक्ति का नाम है। नाउन क्या होता है? नाम होता है किसी व्यक्ति का, जगह का, चीज का। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के केस में तो मुझे वर्ब के साथ एस या ई एस का यूज करना पड़ेगा। इसका मतलब मुझे यहां पर एस या ई एस लगाना पड़ेगा। तो जैसा मैंने आपको बताया 99% केसेस में तो एस ही लगता है, ई एस तो कुछ खास केसेस में लगता है और वो आपके सामने है। तो रवि ड्रैग्स, इसका मतलब है रवि घसीटता है। अब क्या घसीटता है? ये कुर्सी घसीटता है। इस कुर्सी को घसीटता है मतलब ये कुर्सी, दिस चेयर। तो ये सेंटेंस मेरा बना रवि ड्रैग्स दिस चेयर। अच्छा, इसी सेंटेंस को अगर मैं नेगेटिव बनाना चाहूं, रवि कुर्सी नहीं घसीटता है, रवि नेगेटिव में, रवि, अब रवि के साथ डज लगाऊं या डू लगाऊं? अब देखिए रवि चूंकि एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उसके साथ तो डज लगेगा। रवि डज नॉट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्रिया है घसीटना, घसीटने को ड्रैग कहते हैं। रवि डज नॉट ड्रैग ये चेयर, दिस चेयर। अब यहां पर हमेशा ध्यान रखिए नेगेटिव सेंटेंस है, वहां पर एस ई एस थोड़ी लगाना है। एस ई एस तो केवल अफर्मेटिव सेंटेंस में लगेगा, वो भी थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। नेगेटिव सेंटेंस में तो एस ई एस लगना ही नहीं है। तो Ravi does not drag this chair, Ravi इस कुर्सी को नहीं घसीटता है, ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया। अफर्मेटिव बनाया, नेगेटिव बनाया। अब जरा एक काम करते हैं, इंटरोगेटिव बना लेते हैं। इंटरोगेटिव यानी प्रश्न पूछ लेते हैं। तो प्रश्न पूछने के लिए सबसे इजी तरीका, इससे पहले क्या लगा देते हैं, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है? क्या, क्या लगा दिया तो इंटरोगेटिव बन गया। अब देखिए ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं क्योंकि जिन्होंने नहीं देखा उनको पता होना चाहिए। जब भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए और उस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हो, ऐसे में कभी भी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज नहीं किया जाता। अब मेरा मतलब क्या है कहने का, देखिए मैंने क्या बोला, मैंने कहा क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो, है ना। क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, यस या नो। आप यस या नो में आंसर दे सकते हैं, इसलिए डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर यहां पर बिल्कुल नहीं आएगा। अच्छा कब आएगा, जैसे मान लीजिए मैं आपसे पूछूं रवि क्या घसीटता है।
तो आप कह देंगे यस या नो, इससे काम चलेगा? नहीं चलेगा। आपको बताना पड़ेगा कि क्या घसीटता है। या तो आप बता देंगे कि कुर्सी घसीटता है, या फिर आप कहेंगे मुझे नहीं पता कि क्या घसीटता है। पर आपको कुछ कहना पड़ेगा। आप केवल यस या नो में नहीं जवाब दे सकते जब मैं आपसे पूछूं कि रवि क्या घसीटता है। तो इसलिए वहां पर तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या के लिए व्हाट आएगा। लेकिन जब मैं कहता हूं क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, तो आप कह सकते हैं यस या नो। इसलिए यस या नो में जब आप क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं तो यहां पर मैं W H family member use नहीं करूंगा, सीधा सेंटेंस को शुरू करूंगा डज या डू से। अब डज से शुरू करूं या डू से, ये डिपेंड करेगा इस बात पे कि मेरा सब्जेक्ट क्या है। जब मेरा सब्जेक्ट एक थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो मुझे तो डज से ही शुरू करना पड़ेगा। तो मैं कहूंगा डज रवि, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, घसीटना यानी drag, does Ravi drag this chair. देखिए बनाना इस फॉर्मेशन के हिसाब से, तो इंटरोगेटिव सेंटेंस, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, does Ravi drag this chair. अब ये जो सेंटेंस था, अगर मैं थोड़ा सा इसको नेगेटिव भी कर दूं, क्या रवि इस कुर्सी को नहीं घसीटता है, नॉट ला दूं, does Ravi not drag this chair, simple है ना, नेगेटिव इंटरोगेटिव तो लिख देता हूं। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर देखिए दो सेंटेंस आपके सामने है, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है क्या, तो ये बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, does Ravi drag this chair, ये तो सिंपल है, मैं लिख देता हूं। लेकिन अब ये जो सेंटेंस है, रवि क्या घसीटता है, इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में नहीं दे सकते, आपको बताना पड़ेगा कि वो क्या घसीटता है। या तो आपको पता है तो आप बताइए, या आपको नहीं पता है तो आप कहेंगे नहीं मुझे नहीं पता कि वो क्या घसीटता है। लेकिन आप यस या नो में खाली आंसर नहीं कर सकते, इसलिए यहां पर क्या के लिए W H family member what का यूज होगा, व्हाट डज रवि ड्रैग, सही है ना, व्हाट डज रवि ड्रैग, ठीक है। तो दोनों सेंटेंसेस हमें क्लियर हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दे सकते हैं, इसलिए मैंने यहां पर W H family member what का यूज नहीं किया। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर हम यस या नो में नहीं दे सकते, इसलिए मैंने W H family member what का यूज किया। अब मैंने आपके सामने लिखे दो सेंटेंस, कुर्सी को कौन घसीटता है और दूसरा सेंटेंस पढ़ाई कौन नहीं करता है। अब देखिए सेंटेंस इंटरोगेटिव है दोनों, ठीक है, ये नेगेटिव भी है, नहीं का यूज हो रहा है। तो मुझे मन में आएगा कि इंटरोगेटिव सेंटेंस ये हो गया, नेगेटिव इंटरोगेटिव ये हो गया, तो इनके हिसाब से बनाऊंगा। लेकिन सवाल ये है कि इन सेंटेंसेस में सब्जेक्ट कौन है पता ही नहीं, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहे हैं। कुर्सी को कौन घसीटता है, घसीटने का काम कौन करता है पता ही नहीं। मान लीजिए राहुल करता है, रवि करता है, रंजय करता है, सलीम करता है, मुजीब करता है, भाई जो भी करता है वही तो सब्जेक्ट है। तो जब मैं कह रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है, तो ये कौन, हु, ये W H family member subject के बारे में ही पूछ रही है। इसका मतलब जब W H family member subject के बारे में ही पूछता है, ऐसे में स्पेशल केस के हिसाब से इंटरोगेटिव सेंटेंस को बनाएंगे। और यहां पर भी आप देखिए, पढ़ाई कौन नहीं करता है, जो नहीं करता है वही तो सब्जेक्ट है। तो वो सब्जेक्ट, जैसे मैं कहूं पढ़ाई रवि नहीं करता है, तो करना का काम कौन नहीं करता, रवि। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहे हैं और नेगेटिव भी है, इसलिए नेगेटिव इंटरोगेटिव के इस फॉर्मेशन के हिसाब से बनाएंगे। तो अब जरा इस सेंटेंस को बनाते हैं। कुर्सी को कौन घसीटता है, हु, और घसीटने को ड्रैग कहते हैं, ड्रैग। अब एस या ई एस लगाएं या ना लगाएं, एस और ई एस तो तब लगेगा जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा। अब यहां पर तो सब्जेक्ट दिया ही नहीं हुआ है, लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर जिस सब्जेक्ट के बारे में पूछ रही है वो एक है या एक से ज्यादा, सोचिए जरा ध्यान से। अगर वो एक है तभी तो मैं पूछ रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है, कोई एक होगा। अगर एक से ज्यादा का इंप्रेशन होता मेरे दिमाग में, जब मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछता और मुझे लगता कि कुर्सी को एक आदमी नहीं घसीटता, एक से ज्यादा लोग घसीटते हैं, तो मैं आपसे कैसे क्वेश्चन पूछता, कुर्सी को कौन घसीटते हैं, घसीटते हैं, मैं ये पूछता। इसका मतलब ये जो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है कौन, वो एक व्यक्ति को रेफर कर रही है, तभी मैं पूछ रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है। यानी मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, क्वेश्चन पूछने वाला मैं हूं, मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि कोई एक आदमी है जो कुर्सी को घसीटता है, मुझे बताइए कौन है वो। तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर कौन, हु, ये किसी एक को, थर्ड पर्सन सिंगुलर को रेफर कर रहा है, इसलिए एस या ई एस का यूज किया जाएगा। और ड्रैग के साथ में आप एस का यूज करते हैं, हु ड्रैग्स, और ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया कुर्सी, the chair, who drags the chair. अब यहां पर देखिए, पढ़ाई कौन नहीं करता है, हु, अब हु के साथ डज लगे डू लगे, डज तब लगेगा जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा। और मैं ये मान रहा हूं कि किसी एक व्यक्ति की बात हो रही है, पढ़ाई कौन नहीं करता है। मान लीजिए आप मेरे पास आए, आपने कहा देखिए यहां पर दस लोग बैठे हैं, इनमें से एक आदमी ऐसा है जो पढ़ाई नहीं करता है, और तब मैं आपसे पूछूं पढ़ाई कौन नहीं करता है, तो इसका मतलब किसी एक को रेफर कर रहा हूं। हु, ऐसे में एक को रेफर कर रहा हूं तो डज आएगा। हु डज नॉट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब क्रिया क्या है यहां, पढ़ाई करना, पढ़ाई करने को स्टडी कहते हैं। हु डज नॉट स्टडी।
अब जरा सोचिए, अगर ये सेंटेंस होता, पढ़ाई कौन नहीं करते हैं, तो मैं कहता who do not study, do not study, क्योंकि तब मैं ये मानता कि जो सब्जेक्ट हैं, जो पढ़ाई नहीं करते हैं, जिनके बारे में पूछ रहा हूं, वो एक से ज्यादा है। मैं पानी में अपनी उंगली डुबोता हूं, तातेती आ गया और है है हो हूं, ठीक है, तो ये present indefinite tense है, क्योंकि डुबाना, डुबाना एक क्रिया है और उस क्रिया के साथ लग करके आ रहा है ता, इसलिए ये present indefinite tense है। डुबोने का काम कौन करता है? मैं, तो सब्जेक्ट हूं मैं, मैं मतलब आई, और आप जानते हैं इन सब के साथ तो डू लगेगा, ठीक है। अब ये सेंटेंस है कैसा? ये सेंटेंस है अफर्मेटिव, क्योंकि इसमें नॉट भी कहीं नहीं आ रहा है, इंटरोगेटिव भी नहीं है, तो अफर्मेटिव सेंटेंस के रूल के हिसाब से सब्जेक्ट हूं मैं, आई। डुबोने को क्या कहते हैं? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, डुबोने को डिप करना कहते हैं, dip, D I P, dip, I dip. अब डिप के साथ एस लगेगा या नहीं लगेगा, सोचिए। देखिए एस ई एस तो केवल तब लगता है जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होता है। आई तो थर्ड पर्सन सिंगुलर है ही नहीं, थर्ड पर्सन सिंगुलर तो ये है, आई तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है। इन सब के साथ तो आप जानते हैं एस ई एस का यूज नहीं होगा, केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ होगा, तो डिप के आगे एस नहीं आएगा। और उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, ऑब्जेक्टिव पार्ट क्या है? पानी में अपनी उंगली, ये पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट है। सब्जेक्ट हूं मैं, उसके बाद वर्ब है डिप, डुबोना, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। तो कैसे सेंटेंस को बनाऊंगा? आई डिप, मैं डिप करता हूं यानी मैं डुबोता हूं। क्या डुबोता हूं? अपनी उंगली, माय फिंगर। कहां डुबोता हूं? पानी में, इनटू द वाटर। अच्छा, इनटू का यूज तब किया जाता है जब आप किसी चीज के अंदर घुसते हैं, जैसे कि कमरे के अंदर घुसना तो इनटू हो गया, उंगली जैसे पानी के अंदर घुसेगी तो इनटू यूज हो गया, ठीक है। प्रेपोजिशन में ज्यादा क्लियर होगा, लेकिन एक आइडिया दे रहा हूं। तो ये सेंटेंस बन गया, I dip my finger into the water. अगर इस सेंटेंस को नेगेटिव बना लूं, मैं पानी में अपनी उंगली नहीं डुबोता हूं, negative, I do not, do लगेगा ना, क्यों लगेगा? आई के साथ क्या लगेगा? Do. I do not dip my finger into the water, simple है। अगर इंटरोगेटिव बना लूं, क्या मैं पानी में अपनी उंगली डुबोता हूं, क्या से शुरुआत कर दिया, यानी कि आप इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दे सकते हैं। आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो, तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा, सीधा डज या डू से शुरुआत होगी। तो किससे शुरुआत करूं, डज या डू से, डिपेंड किस पे करता है, सब्जेक्ट पे। अब सब्जेक्ट हूं मैं यानी आई, आई के साथ तो यूज होता है डू, तो do I, do I dip my finger into the water. और क्या मैं अपनी उंगली पानी में नहीं डुबोता हूं? क्या से शुरुआत कर दी, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा। Do I not dip my finger into the water, do I not dip my finger into the water. तो ये चार तरीके हो गए। अब इसके अलावा एक सेंटेंस और लिखता हूं, पानी में अपनी उंगली कौन डुबोता है। अब यहां पर पूछ लिया कौन डुबोता है, तो W H family member who का यूज होगा, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। लेकिन आप ध्यान दीजिए यहां पर भी जो डुबोता है, डुबोने का काम जो करता है उसके बारे में बताया ही नहीं गया है, यानी सब्जेक्ट है वो, उसी के बारे में पूछा गया है कि कौन डुबोता है। अगर मैं कह दूं रवि डुबोता है, राहुल डुबोता है, तो वही हो जाएंगे मेरे सब्जेक्ट। ऐसे में ये वाली कैटेगरी आएगी, हु डिप, डिप के साथ एस लगा, हु डिप्स क्या, his finger, who dips his finger, his finger मतलब अपनी उंगली, who dips his finger into the water, ऐसे बनेगा ये सेंटेंस। अब आपको यहां पर यह भी लग सकता है कि डिप के साथ मैंने एस क्यों लगाया, इसलिए लगाया क्योंकि जब मैंने पूछा पानी में अपनी उंगली कौन डुबोता है, तो मैंने ये मान लिया कोई एक डुबोता होगा, तो कोई एक डुबोता होगा तो थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा। इसी वजह से थर्ड पर्सन सिंगुलर मानने की वजह से मैंने एस का यूज कर लिया डिप के साथ में, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट सेंटेंस, वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता। अब यहां पर देखिए सेंटेंस नेगेटिव है, लेकिन करता, करने का काम, ता, कोशिश करना, ये एक वर्ब है, क्रिया है, तो उसी के साथ में लग के आया ता, कोशिश करना की जगह कोशिश करता। अब पॉइंट एक और है, यहां पर आप देख रहे हैं तातिथि के साथ में है, है, हूं तो लिखा नहीं है, लेकिन अगर ध्यान से सोचें, वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता मतलब वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता है, यही है ना सेंस। तो है, है, हो, हूं नेगेटिव सेंटेंसेस में जनरली नहीं भी आता है। जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूं मैं वहां जाता हूं, तो जब अफर्मेटिव कह रहा हूं तो मैं कह रहा हूं मैं वहां जाता हूं, लेकिन जब मैं कह रहा हूं मैं वहां नहीं जाता, तो मैं वहां नहीं जाता मतलब मैं वहां नहीं जाता हूं, तो इसलिए है, है, हूं नहीं आ रहा है, लेकिन सेंस तो वही है ना, तो इसलिए present indefinite tense में। और कोशिश करना यहां पर क्रिया है, और कौन नहीं कोशिश करता, वो लड़का, तो सब्जेक्ट कौन है, वो लड़का, दैट बॉय, ये मेरा सब्जेक्ट हो गया। दैट बॉय, डज लगाऊं कि डू लगाऊं, थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक ही है ना, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो डज यूज करूंगा। दैट बॉय डज नॉट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया क्या है, कोशिश करना, कोशिश करने को क्या कहते हैं, ट्राई, ट्राई, और उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। अब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया जीतने की, जीतना भी एक क्रिया है, लेकिन ऑब्जेक्टिव पार्ट में आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मुख्य क्रिया जो है, मेन वर्ब जो है वो कोशिश करना। तो जब कोई वर्ब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आती है तो टू के साथ में यूज कर लेते हैं टू विन। कैसे? देखिए सेंटेंस बनाता हूं। That boy does not try, does not try किस चीज की कोशिश नहीं करता? जीतने की। जीतना भी एक क्रिया है तो टू के साथ आ गया टू विन। आप शर्ट पर बहुत ज्यादा ब्रश रगड़ते हो, यह सेंटेंस अफर्मेटिव है। कौन रगड़ता है? रगड़ना एक क्रिया है। कौन रगड़ता है? आप रगड़ते हो, तो सब्जेक्ट कौन है? आप, यू। यू के साथ रब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया है रगड़ना, रगड़ने को रब कहते हैं। रब, रब के साथ एस या ई एस का यूज करूं या ना करूं? एस और ई एस का यूज तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ होता है। मेरा सब्जेक्ट है यू, यू तो एक सेकंड पर्सन सब्जेक्ट है, तो इसका मतलब मैं नहीं करूंगा। यू रब, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, आप रगड़ते हो, यू रब, क्या रगड़ते हो? ब्रश, बहुत ज्यादा रगड़ते हो। किस पर रगड़ते हो? शर्ट पर। You rub the brush too much on the shirt, on the shirt, ठीक है। You rub the brush too much on the shirt. वो दीवार पर क्या चिपकाती है? क्या चिपकाती है? क्वेश्चन मार्क, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। क्या के लिए आप कहेंगे व्हाट, उसके बाद डज लगाऊं या डू लगाऊं डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। मेरा सब्जेक्ट कौन है? वो दीवार पर क्या चिपकाती है? चिपकाने का काम कौन करता है? वो। यहां पर कोई लड़की है तभी तो मैं कह रहा हूं चिपकाती है, वरना मैं कहता चिपकाता है। तो लड़की है, लड़की के लिए शी, ये एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, डज का यूज करेंगे। व्हाट डज शी, और चिपकाना, चिपकाने को क्या कहते हैं? चिपकाना मेरी क्रिया है, चिपकाने को कहते हैं stick, S T I C K. What does she stick, objective part. Objective part क्या है? दीवार पर, on the wall. What does she stick on the wall. कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? सोचिए। देखिए नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, ठीक है। चबाना, चबाना यहां पर एक क्रिया है, चबाते हुए आप कोई काम कर रहे हैं, क्रिया है। चबाने को च्यू कहते हैं, सी एच ई डब्ल्यू, ठीक है। सब्जेक्ट कौन है? कौन है वो जब, जो चबाने का काम नहीं कर रहा है? यहां पर तो सब्जेक्ट के बारे में पता ही नहीं चल रहा है, क्योंकि मैं सब्जेक्ट के बारे में ही तो पूछ रहा हूं। कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? मान लीजिए राहुल और रवि नहीं चबाते हैं, तो सब्जेक्ट है राहुल और रवि। तो चबाने के काम को जो कर रहा है, जो करता है या जो नहीं करता है, उसके बारे में पूछा जा रहा है।
कौन कौन नहीं चबाते हैं। तो नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, और सब्जेक्ट के बारे में ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर पूछ रहा है। ऐसे में इसके हिसाब से बनेगा कौन कौन को हम कहते हैं हु ऑल, हु ऑल। अब चूंकि वो एक से ज्यादा को रेफर कर रहा है तो डू का यूज करेंगे। Who all do not chew the food, खाना अच्छे से, well. Who all do not chew the food well. अब आपको समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आइडिया हो रहा है ना? अच्छा, और सेंटेंसेस लेते हैं, थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगी। वो लड़के दौड़ने के बाद हांफते क्यों हैं? बहुत इंटरेस्टिंग सेंटेंस है। आप ये तो देख लिया आपने कि इंटरोगेटिव है, यहां पर आ रहा है क्यों, क्यों के लिए हम कहेंगे W H family member Y, ठीक है। वाई के बाद डज लगाएंगे या डू लगाएंगे, ये डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। कौन हांफते हैं की बात हो रही है, वो लड़के, तो सब्जेक्ट है वो लड़के। वो लड़के एक से ज्यादा हैं, दोज बॉयज, दोज बॉयज, ये हो गया मेरा subject. Why do those boys, why do those boys, हांफने को क्या कहते हैं? क्योंकि क्रिया क्या है, हांफना, हांफने को गैस्प कहते हैं। उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया दौड़ने के बाद, वो लड़के दौड़ने के बाद हांफते क्यों हैं? Why do those boys gasp after running, after running. अच्छा, यहां पर देखिए कितना इंटरेस्टिंग एक चीज है। अगर ये दौड़ने के बाद ना होता, क्योंकि दौड़ना भी एक क्रिया है, आपके मन में आ सकता है कि इस सेंटेंस में क्रिया है दौड़ना, लेकिन सवाल यह है कि सब्जेक्ट किस काम को करता है, हांफता, तभी तो है present indefinite tense. वो लड़के हांफते क्यों हैं? Why do those boys gasp, ये तो हो गया सेंटेंस। लेकिन अब इसमें जुड़ गया दौड़ने के बाद, और बाद के लिए, किसी चीज के बाद के लिए आफ्टर का यूज करते हैं, और आफ्टर के बाद जब कोई वर्ब आती है तो उसकी आईएनजी फॉर्म का यूज किया जाता है। और हमेशा ध्यान रखिए, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर ये हुआ, ये ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब जिसे आप कहते हैं, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपके सेंटेंस की मेन वर्ब है। तो कोई पूछे मेन वर्ब क्या है सेंटेंस की, गैस। और ये तो ऑब्जेक्टिव पार्ट में है, और ऑब्जेक्टिव पार्ट में जो वर्ब आती है, अगर डायरेक्ट आती तो टू के साथ यूज कर सकते थे, आफ्टर के बाद आ रही है, के बाद का सेंस आ रहा है आफ्टर, उसके बाद तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म का यूज करते हैं। तो ये थोड़ा सा नॉलेज भी आप गेन करते जा रहे हैं। ये काम कौन करता है, इस सेंटेंस में आप देखिए कौन करता है, जो करता है उसी के, वही तो सब्जेक्ट है। कौन करता है, हु, अब क्या कहें, हु, अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी है। बताइए यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है। देखिए सोचिए, ऐसे सोचिए, मान लीजिए मैं कहता ये काम राहुल करता है, तो राहुल करता है, करना, करने को भी तो कुछ कहते हैं, करने को क्या कहते हैं, करने को कहते हैं डू।
देखिए डू एक ऑक्सिलरी वर्ब भी है, लेकिन डू एक मेन वर्ब भी है, और डू का मतलब होता है करना। तो यहां पर मेन वर्ब है do, who, अब यहां पर मेन वर्ब I do, कौन करता है? Who do. अब डू के साथ ऐसे यस लगाऊं या नहीं लगाऊं? अब देखिए जब मैं कह रहा हूं ये काम कौन करता है, तो क्वेश्चन पूछने वाला हूं मैं, तो मैं ये मान के चल रहा हूं किसी एक की बात है। अगर मेरे मन में होता कि एक से ज्यादा लोग हैं तो मैं क्या कहता, ये काम कौन करते हैं, कौन करते हैं बोलता। मैंने कहा ये काम कौन करता है, यानी कोई एक, तो ऐसे में सिंगुलर ट्रीट कर रहा हूं तो एस ई एस लगेगा। और आप जानते हैं कि do, do इसके एंड में ओ आ रहा है तो डू के साथ तो ई एस लगता है, डज, इसीलिए तो डज बनता है। Does, who does, objective part में क्या है, ये काम, this work, who does this work. अगर ये सेंटेंस ऐसा होता, ये काम कौन कौन करते हैं, ये काम कौन कौन करते हैं, तब मैं क्या कहता, कौन कौन के लिए हु ऑल, हु ऑल, ठीक है, डू, उसके साथ ई एस तो नहीं लगाता फिर मैं, क्योंकि वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नहीं ट्रीट होता। मैं कह रहा हूं ये काम कौन कौन करते हैं, यानी वो जो कौन कौन है वो एक से ज्यादा है, और W H family member subject को रेफर कर रहा है, जब सब्जेक्ट एक से ज्यादा है तो एस ई एस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। Who all do this work, ऐसे बनता है ये सेंटेंस, ठीक है। अब हम मूव करते हैं Present Continuous Tense पे। Present Continuous Tense तो बहुत सिंपल है, यहां पर रहा है, रही है, रहे हैं, इस तरह के सेंटेंस आते हैं। जैसे वो खेल रहा है, मैं पढ़ रहा हूं, वो जा रहा है, आ रहा है, आ रही है या आ रहे हैं, इस तरह के sentences. Affirmative, negative, interrogative, negative, interrogative, किसी भी तरह का सेंटेंस हो, ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती है इज, एम, आर। कहां पर is, third person singular subject के साथ में इज, आई के साथ यूज होता है एम, और बाकी जितने भी ये प्लूरल हैं सभी प्लूरल के साथ में यूज होता है आर। तो इज, एम, आर, बस इतना ध्यान रखना है। बाकी सेंटेंसेस को बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपके सामने सेंटेंस रखता हूं। पूजा मसाले पीस रही है, पीसने के काम को कर रही है, तो रहा है, रही है, रहे हैं आ गया, Present Continuous Tense है। काम क्या कर रही हो? पीसने का। पीसने को कहते हैं ग्राइंड करना, जी आर आई एन डी। कौन पीस रहा है, कौन कर रहा है उस काम को? पूजा कर रही है। पूजा यहां पर सब्जेक्ट है, और पूजा कैसा सब्जेक्ट है? चूंकि किसी एक व्यक्ति का नाम है, किसी एक का नाम है, इसलिए सिंगुलर नाउन है। नाउन का मतलब सीधा सीधा नेम समझ लीजिए आप, नाम। ये बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताई आपको। तो ये क्या है, कैसा सब्जेक्ट है? थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसके साथ में लगेगा इज। सेंटेंस आपका अफर्मेटिव है। सबसे पहले पूजा, पूजा के साथ इज, पूजा इज, पीसने को ग्राइंड कहते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ग्राइंड, ग्राइंड के साथ आईएनजी ग्राइंडिंग। उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, ऑब्जेक्टिव पार्ट में मसाले, मसाले को कहते हैं spices. Pooja is grinding the spices. अगर यही सेंटेंस नेगेटिव हो जाए, पूजा मसाले नहीं पीस रही है, तो नहीं के लिए सिंपली यहां पर आप इज के बाद क्या लगा देंगे? Not. Pooja is not grinding the spices. अगर इंटेरोगेटिव कर दें सेंटेंस को, प्रश्नवाचक कर दें, क्या पूजा मसाले पीस रही है, क्या से शुरुआत कर दिया, इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं, इसलिए W H family member use नहीं होगा, इससे शुरुआत होगी। Is Pooja grinding the spices, is Pooja grinding the spices, इस तरह से बन जाएगा इंटरोगेटिव सेंटेंस। तो ये सेंटेंस बन गया, क्या पूजा मसाले पीस रही है, is Pooja grinding the spices, ठीक है, इंटरोगेटिव। अच्छा, अगर मैं कह दूं पूजा मसाले क्यों पीस रही है, क्यों कह दिया मैंने, क्यों के लिए हम क्या कहते हैं? Why. Why is Pooja grinding the spices, why is Pooja grinding the spices, तो मैं सिंपली वाई का यूज कर लूंगा। या फिर अगर मैं कह दूं कि पूजा मसाले क्यों पीस रही है, क्यों के लिए तो ठीक है कह दिया वाई। अच्छा, पूजा मसाले कहां पीस रही है, कहां के लिए where, where is Pooja grinding the spices. तो जैसे जैसे डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज होगा सेंटेंस में उसी तरह से डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आ जाएगा। जैसे अगर सेंटेंस हो पूजा मसाले किसके साथ पीस रही है, किसके साथ, अब किसके साथ के लिए कौन सा W H family member use किया जाता है? With whom. With whom is Pooja grinding the spices. अच्छा, इसी तरह से अगर मैं कह दूं कि पूजा किस लड़की के साथ मसाले पीस रही है, तो किस लड़की के साथ, इसके लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर मैं कौन सा यूज करूंगा? With which girl, with which girl. ये बात मैंने डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के वीडियो में आपको बताई है। विद साथ, विच गर्ल कौन सी लड़की, तो कौन सी लड़की के साथ, कौन सी लड़की के साथ या किस लड़की के साथ, बात तो एक ही है, तो विद विच गर्ल का यूज कर लेंगे, बाकी सेंटेंस तो एज इट इज रहेगा। With which girl is Pooja grinding the spices. तो देखिए, अभी शुरुआत में तो हो सकता है आप चीजों को थोड़ा-थोड़ा रूल के हिसाब से सीखते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे ये रूल्स तो बड़े इजी हैं, आपको तुरंत दिमाग में आएगा कि सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर, उसके बाद में जो भी हेल्पिंग वर्ब यूज हो रही है, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाना पड़ेगा क्योंकि प्रेजेंट का ContinuousTense है, और उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। अब देखिए दो सेंटेंस, पूजा क्या पीस रही है और पूजा और अर्चना क्या पीस रही हैं।
इस सेंटेंस में दो लोग काम को कर रहे हैं पीसने का, पूजा और अर्चना। एक से ज्यादा है, दो है ना, एक से ज्यादा है, तो प्लूरल नाउन, थर्ड पर्सन का प्लूरल सब्जेक्ट है, और आप जानते हैं प्लूरल के साथ आर लगेगा, तो इस सेंटेंस में तो आर का यूज होगा। और पूजा, जब एक व्यक्ति की बात है सिंगुलर नाउन, तो इसका यूज होगा। पूजा क्या पीस रही है, इस सेंटेंस, ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव है, ठीक है। यहां पर क्या के लिए व्हाट का यूज करें या ना करें, जब मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूंगा पूजा क्या पीस रही है, तो दो बातें हैं, या तो आप मुझे बता देंगे कि वो क्या पीस रही है, या आप मुझे हो सकता है कह दें कि मुझे नहीं पता कि वो क्या पीस रही है। लेकिन इस सेंटेंस का आंसर आप यस या नो में नहीं दे सकते। आप ऐसा नहीं कह सकते यस या नो, इससे तो बात क्लियर ही नहीं होगी। तो आपको बताना पड़ेगा पूजा क्या पीस रही है। मैं पूछ रहा हूं कि क्या है वो चीज जो पीस रही है, तो आपको बताना पड़ेगा। इसलिए इस सेंटेंस में क्या के लिए हम यूज करेंगे what. What के बाद इज लगेगा, एम लगेगा, आर लगेगा, डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट है पूजा, थर्ड पर्सन सिंगुलर, तो इज का यूज करना पड़ेगा। What is Puja piece रही है, पीसने को ग्राइंड, ग्राइंड के साथ ING, grinding. What is Pooja grinding, question mark. और इस सेंटेंस में पूजा और अर्चना क्या पीस रही हैं, what, what are, are क्यों लगा, क्योंकि एक से ज्यादा है, प्लूरल सब्जेक्ट है। What are, और सब्जेक्ट कौन है? कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, कहते हैं यहां पर दो सब्जेक्ट हैं, एक है पूजा एक है अर्चना। नहीं, ऐसे नहीं, सब्जेक्ट वो पूरा है, सब्जेक्ट वो है जो किसी काम को कर रहा है, पीसने के काम को दोनों कर रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा पूजा और अर्चना, ये पूरा सब्जेक्ट है। What are Pooja and Archana grinding, what are Pooja and Archana grinding. कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। वो अपनी सफलता का श्रेय किसे दे रहा है, यानी वो अपनी सक्सेस, जो सफलता है, सक्सेस का क्रेडिट किसे दे रहा है। इस सेंटेंस को आपको बनाना है, आपके दिमाग में तुरंत आया रहा है, रही है, रहे हैं, Present Continuous Tense, ठीक है, और किसे दे रहा है ये तो क्वेश्चन है, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, ठीक हो गया। अब किसे दे रहा है, तो किसे, इसके लिए तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर लगेगा। कौन सा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर होता है जिसके लिए हम, जिससे हम कहते हैं किसे, किसे, किसको या किससे, इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं whom, W H O M, whom. तो सबसे पहले तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आ गया हुम। अच्छा, उसके बाद अब मुझे is M R में से किसी एक का यूज करना है, डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट कौन है, कौन दे रहा है, देने का काम कौन कर रहा है, सब्जेक्ट है वो, वो कोई लड़का है यानी कि ही, ये तो थर्ड पर्सन सिंगुलर है यानी इज लगेगा। हुम is subject, subject है ही, whom is he देना, देने को गिव कहते हैं। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्रिया है देना, देने को हम गिव कहते हैं, गिव के साथ लगेगा ING। Whom is he giving, सिर्फ इतने का क्या मतलब है? वो किसे दे रहा है, वो किसे दे रहा है। अब क्या दे रहा है, अब आएगा ऑब्जेक्टिव पार्ट। क्या दे रहा है पहले तो ये बताइए। श्रेय, श्रेय मतलब क्रेडिट, अपनी सफलता का, of his success. Whom is he giving credit of his success. देखिए बन गया सेंटेंस। और ऐसा नहीं है कि आपको इतना सोचना पड़ेगा, वो तो अभी सोचना पड़ रहा है, जैसे जैसे प्रैक्टिस होती जाएगी चीजें आसान हो जाएंगी। अब इस सेंटेंस को देखिए, किस लड़की का भाई यहां आ रहा है। इस सेंटेंस में भी आपने देखा रहा है, रही है, रहे हैं, present continuous tense, question mark, यानी कि पूछा जा रहा है तो क्वेश्चन है। अच्छा, जब भी क्वेश्चन आए तो सबसे पहले देखिए कि डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या है, जैसे कि किस लड़की का भाई। अच्छा, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर की सेपरेट वीडियो में जैसे मैंने बताया था कि किसे के लिए हम होम कहते हैं, वैसे ही मैंने आपको बताया था कि किस लड़की का भाई के लिए हम क्या कहते हैं, विच गर्ल्स ब्रदर। तो ये पहले से पता होना चाहिए, इसीलिए हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं। आज डे 22 है, इससे पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो देखिएगा, तभी जाकर के आगे चीजें क्लियर होती हैं। किस लड़की का भाई यहां आ रहा है। अब ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस, इसमें सब्जेक्ट कहाँ है? जब हम कह रहे हैं कि आ रहा है तो आने के काम को कौन कर रहा है, उसी के बारे में तो पूछा है, सब्जेक्ट के बारे में ही तो पूछ रहे हैं किस लड़की का भाई, तभी तो आप बताएंगे उस लड़की का भाई या इस लड़की का भाई। तो जब सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है कि काम को, आने के काम को कौन कर रहा है, तो, तो फिर यहां पर आ जाएंगे हम स्पेशल केस में। विच गर्ल्स ब्रदर, कौन सी लड़की का भाई या किस लड़की का भाई, इज है, आ रहा, कम इंग कमिंग, यहां ऑब्जेक्टिव पार्ट में here. Which girl's brother is coming here. और मैंने आपको एक बात और बताई थी एक वीडियो में कि जब भी हियर या देयर आता है उससे पहले इंग्लिश में आप यहां पर ओवर का यूज भी कर सकते हैं, लिखते वक्त भी बोलते वक्त भी। तो आप इस सेंटेंस को ऐसे भी बोल सकते हैं, which girl's brother is coming over here. Over here भी कह सकते हैं और केवल हियर के साथ कह सकते हैं which girl's brother is coming here. ये पेन कौन खरीद रहा है?
अब जो खरीद रहा है उसके बारे में ही तो पूछा गया है, क्योंकि खरीद रहा है, खरीदने के काम को कौन कर रहा है, मैं तो यही पूछ रहा हूं। अगर राहुल कर रहा है तो राहुल सब्जेक्ट है, अगर रवि कर रहा है तो रवि सब्जेक्ट है। ऐसे केस में ये वाली कैटेगरी आ जाएगी। कौन, हु, हु के साथ इज लगाऊं या एम लगाऊं या आर लगाऊं। तो देखिए जब मैं कह रहा हूं ये पेन कौन खरीद रहा है, इसका मतलब कोई एक व्यक्ति है जो खरीद रहा है, ऐसा कुछ मेरे मन में है, तभी तो मैं पूछ रहा हूं कौन खरीद रहा है, वरना मैं पूछता कौन खरीद रहे हैं। तो यहां पर आएगा इज, हु इज, खरीदने को बाय भी कहते हैं, परचेज भी कहते हैं। तो या तो मैं कहूंगा बाइंग, बाइंग या परचेजिंग। हु इज बाइंग ये पेन, ऑब्जेक्टिव पार्ट में आ गया ये pen, this pen. Who is buying this pen. मान लीजिए ये सेंटेंस होता, ये पेन कौन खरीद रहे हैं, इसका मतलब जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसके मन में है कि एक से ज्यादा लोगों की बात हो रही है। ये पेन कौन खरीद रहे हैं, तब मैं कहता who are buying this pen. अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस में या तो सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, एम का यूज तो कभी हो नहीं सकता, इसलिए इसको आप इस रूल से कट कर दीजिएगा, ठीक है। या तो इज आएगा या आर आएगा। अगर क्वेश्चन में जो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है वो रेफर कर रहा है सब्जेक्ट को जो कि सिंगुलर है तो इज लगा दीजिए, और नहीं तो आर। ये तो क्वेश्चन को जब आप बोलेंगे तभी सेंस क्लियर हो जाएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूं, सोच रहा हूं, सोचना एक काम है, रहा है, रही है, रही हूं, present continuous tense, interrogative sentence है। सोचने का काम कौन कर रहा है, मैं, तो यहां पर तो सब्जेक्ट दिया हुआ है, सब्जेक्ट दिया हुआ है, इसका मतलब ये वाला interrogative sentence formation. W H family member, क्यों, क्यों के लिए वाई, वाई एम आई, मैं क्यों सोच रहा हूं ना, why am I, why am I, सोचने को थिंक, थिंकिंग, और ऑब्जेक्टिव पार्ट में क्या आया, ऐसा, ऐसा को कहते हैं so. Why am I thinking so. अगर मैं इंग्लिश बोलने के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो सो की जगह पे लाइक दिस भी कह सकते हैं, why am I thinking like this, या फिर why am I thinking like that, like this, like that. इन सभी तरीकों से इस सेंटेंस को हम बना सकते हैं। तुम ऐसा कहकर मेरा दिल दुखा रहे हो, तुम ऐसा कहकर मेरा दिल दुखा रहे हो, तो दुखा रहे हो, रहा है, रही है, रहे हैं, आ गया Present Continuous Tense. दुखा रहे हो यानी दुखाना, और दिल दुखाना इसके लिए जो वर्ब यूज होती है वो यूज होती है hurt, H U R T, hurt. और कौन दिल दुखा रहा है? तुम। तुम को हम कहते हैं यू। चाहे कोई एक व्यक्ति दुखा रहा हो, चाहे एक से ज्यादा। मान लीजिए चार लोग हैं और मैं उन चारों को कहता हूं तुम मेरा दिल, तुम ऐसा कहकर मेरा दिल दुखा रहे हो, इसका मतलब तुम चारों दुखा रहे हो। तो चाहे चार हो चाहे एक हो, यू ही यूज किया जाता है और यू को हमेशा प्लूरल ही ट्रीट किया जाता है। ये नहीं कि एक है कोई तो सिंगुलर ट्रीट कर लूं, नहीं। सब्जेक्ट है यू, अफर्मेटिव सेंटेंस है, यू के साथ हमेशा आर, यू आर हर्ट, दिल दुखाना hurt, hurting, you are hurting, किसका दिल दुखा रहे हो? मेरा दिल। यू आर हर्टिंग मी, क्या करके? ऐसा कहकर। इसको अभी हम करते हैं, पहले उससे पहले तुम मेरा दिल दुखा रहे हो, यू आर हर्टिंग मी। अब देखिए ऐसा कहकर, अब हो सकता है कि जब आप tense सीख रहे हैं, चूंकि आप डे 22 में, इससे पहले आपने इस तरह का फॉर्मेशन कभी नहीं देखा, और मैं मान लेता हूं कि इससे पहले आपने कभी इंग्लिश सीखी भी नहीं है, तो आपको बता रहा हूं, आप नोट कर लीजिए, आगे चल के आपको पता लगेगा कि ऐसा क्यों बोला जा रहा है जो मैं अभी लिखने वाला हूं। लेकिन देखिए, ऐसा कहकर यानी कुछ कहा जा रहा है, और कहने को से कहते हैं या टेल कहते हैं, तो ये भी तो एक वर्ब है, एक क्रिया है। और मैंने आपसे कहा कि जब ऑब्जेक्ट में कोई क्रियाएं आती हैं तो या तो उनसे पहले टू लग जाता है या उनके साथ आईएनजी लग जाता है। अब चूंकि ऐसा कहकर के लिए जो फ्रेज हम यूज करते हैं वो होता है बाय टेलिंग दिस, या तो बाय टेलिंग दिस या टेलिंग की जगह पर कह सकते हैं बाय सेइंग दिस। तो यहां पर आ रहा है बाय, और बाय के बाद जो वर्ब आती है उसके साथ आईएनजी लगता है। ठीक है, ये आपको नोट करना है। You are hurting me by telling this. अब इस सेंटेंस में देखिए, कोई मुझे याद कर रहा है। याद करना यानी मिस करना किसी को, कर रहा है, रहा है, रही है, रहे, Present Continuous Tense. कौन मिस कर रहा है? कोई, तो सब्जेक्ट है कोई। कोई को क्या कहते हैं? समवन। अब ये बताइए कि समवन के साथ में इज लगाऊं, एम लगाऊं, आर लगाऊं? एम तो केवल आई के साथ आता है, इज आता है थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ। और समवन क्या है? ये एक सिंगुलर प्रोनाउन है जिसके बारे में मैंने जब आपको ये पूरा समझाया था, first person, second person, third person के सिंगुलर प्लूरल, तो मैंने आपको बताया था समवन एक सिंगुलर प्रोनाउन है। वैसे भी आप देख रहे हैं सिंगुलर है, कोई एक है तो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इज लगेगा। समवन इज याद कर रहा, मिसिंग।
किसे याद कर रहा है? मुझे याद कर रहा है, मिसिंग मी। सिंपल। तो ये tense बहुत सिंपल है, लेकिन कुछ चीजें हमने सीखी। अब मूव करते हैं प्रेजेंट के परफेक्ट Tense पे। प्रेजेंट के परफेक्ट Tense की पहचान है चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, दिया है, आया है, गया है, उठा है, बैठा है, रोया है, सोया है, हंसा है, जागा है, नाचा है, गाया है, यानी किसी काम को सब्जेक्ट ने किया है, यानी वो कर चुका है। या फिर ली है, दी है, की है, है ना, उसने मुझसे किताब ली है, यानी वो किताब मुझसे ले चुकी है। तो इस तरह का सेंटेंस होगा प्रेजेंट परफेक्ट में। ऑक्सिलरी वर्ब्स यूज होंगी हैज, हैव। बहुत से स्टूडेंट सोचते हैं सिंगुलर के साथ में लगा दो हैज, प्लूरल के साथ लगा दो हैव, जो कि बिल्कुल गलत है। केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ लगाना होगा हैज, और बाकी ये जितने भी हैं इन सभी के साथ लगाना होगा हैव। तभी तो आई के साथ हैव लगता है। अगर सिंगुलर के साथ में हैज लगता, पूरे सिंगुलर के साथ, तो आई तो एक फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, इसके साथ भी हैज लगता, लेकिन आई के साथ क्या लगता है? हैव। तो रूल हमेशा याद रखना है, थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हैज, बाकी सभी के साथ हैव। फॉर्मेशंस आपके सामने है, सब कुछ लगभग क्लियर है, चीजें अब आसान है। हाँ, एक बात हमेशा याद रखिए, किसी भी परफेक्ट Tense में, चाहे वो प्रेजेंट का हो, पास्ट का हो, फ्यूचर का हो, वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म का यूज किया जाएगा और किसी फॉर्म का यूज नहीं किया जाएगा। सेंटेंसेस लेते हैं। उसने मुझे धोखा दिया है, नेगेटिव। उसने मुझे धोखा नहीं दिया है, इंटेरोगेटिव। क्या उसने मुझे धोखा दिया है? और नेगेटिव इंटेरोगेटिव, क्या उसने मुझे धोखा नहीं दिया है। तो ये चारों तो ये हो गए, अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटेरोगेटिव और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस। पहले अफर्मेटिव सेंटेंस, उसने मुझे धोखा दिया है, यानी धोखा देने का काम वो कर चुका है। तो आ गया ना परफेक्ट Tense का सेंस, ठीक है। किसने दिया है? उसने। अगर कोई लड़का है तो ही, अगर कोई लड़की है तो शी, ठीक है। मैं मान लेता हूं किसी लड़के की मैं बात कर रहा हूं कि उसने मुझे धोखा दिया है, तो सब्जेक्ट हो गया he, third person singular subject है, इसके साथ लगेगा हैज, ही हैज। धोखा देने को कहते हैं चीट, चीट की थर्ड फॉर्म चीटेड, और किसे धोखा दिया है? मुझे, मी। लेकिन एक छोटी सी बात मैं आपको बता दूं कि जब भी चीट आता है ना, तो चीट के बाद ऑन जरूर लगता है, ठीक है। ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है आपके लिए। तो कैसे सेंटेंस को बनाएंगे?
He has cheated on me. कभी भी ये मत सोचिए कि यहाँ पर ऑन नहीं आएगा, और ऑन आया क्यों? ऑन का मतलब तो होता है किसी चीज के ऊपर, ऐसा मत सोचिए। हमेशा ये ध्यान रखिए कि चीट एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद ऑन आना बिल्कुल जरूरी है। तो उसने मुझे धोखा दिया है, he has cheated on me, ऐसे बोला जाता है। उसने मुझे धोखा नहीं दिया है, he has, he has not cheated on me, simple. और यही सेंटेंस जब इंटेरोगेटिव हो गया कि क्या उसने मुझे धोखा दिया है, तो क्या इस क्वेश्चन का आंसर आप कह सकते हैं यस, या आप कह सकते हैं नो, यानी आप कह सकते हैं हाँ या आप कह सकते हैं ना। तो हाँ ना में जवाब दे सकते हैं। वैसे भी क्या से शुरुआत हो रही है, जनरली क्या से शुरुआत होती है जब किसी सेंटेंस की, तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं लगता। Has he cheated on me, has he cheated on me. और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या उसने मुझे धोखा नहीं दिया है, तो नहीं के लिए हैज ही और ही के बाद आएगा नॉट। ये हमेशा ध्यान रखना है कि नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हमेशा सब्जेक्ट के बाद आता है not. Has he not cheated on me. अच्छा, अब देखिए एक चीज छोटी सी ऐड कर देते हैं। अगर ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस बजाय ये कहने के कि क्या उसने मुझे धोखा दिया है, अगर मैं कहता उसने मुझे धोखा क्यों दिया है, क्यों आ जाता, तो simple why, why has he cheated on me, है ना, why has he cheated on me. उसने मुझे धोखा कब दिया है, कब के लिए when, W H E N when, when has he cheated on me, simple. अब ये दो सेंटेंस देखिए, मुझे किसने धोखा दिया है, ये सेंटेंस देखते ही आपके दिमाग में सीधा आया कि धोखा दिया यानी धोखा दे चुका है, जिसने भी धोखा दिया है धोखा दे चुका है, ठीक है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि बताइए इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है। आपके दिमाग में तुरंत आएगा मुझे, यानी कि मैं हूं सब्जेक्ट। लेकिन आप ध्यान से सोचिए, सब्जेक्ट वो होता है ना जो किसी काम को करता है। धोखा देने के काम को किसने किया है? मैंने नहीं, मुझे तो धोखा दिया गया है, किसने दिया है ये नहीं बताया गया। तो सेंटेंस को देखिए और समझना बहुत जरूरी है। मुझे किसने धोखा दिया है? जिसने धोखा दिया है वही तो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है। तो अगर मैं कहूं कि मुझे राहुल ने धोखा दिया है तो इसका मतलब सब्जेक्ट है राहुल, क्योंकि धोखा देने का काम कौन कर रहा है? राहुल। अगर मैं कहूं मुझे रवीना ने धोखा दिया है तो सब्जेक्ट कौन है? रवीना। तो कुल मिलाकर यहां पर यह सब्जेक्ट नहीं है, मुझे, मुझे धोखा दिया गया है, मैं तो ऑब्जेक्ट हूं। सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है डब्ल्यू एच फैमिली के द्वारा। डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है, किसने धोखा दिया है यानी कौन है वो जिसने धोखा दिया है, कौन, हु, हु हैज धोखा देने को चीट, चीटेड ऑन मी। तो इस तरह से सेंटेंस बनेगा, who has cheated on me. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह समझना है कि सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन है। देखिए tense के सेंटेंसेस में सब्जेक्ट वही होता है जो काम को करता है, करता है, कर रहा है, कर चुका है, कर लिया है, कर दिया है। तो सब्जेक्ट काम को करता है। तो जब मैं कहता हूं मुझे किसने धोखा दिया है, तो जिसने धोखा दिया है वो है सब्जेक्ट, मैं नहीं हूं। मुझे तो धोखा दिया गया है, ठीक है, मैं तो ऑब्जेक्ट में हूं। हमें किस किसने कॉल किया है। अब कॉल करने का काम, अगर मैं कहूं कि कौन है सब्जेक्ट, तो अधिकतर आप में से सोच सकते हैं हम। हम नहीं, कॉल किया है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, दिया है, किया है, लिए, दिए, किए। तो मैं इस सेंटेंस को ऐसे भी बोल सकता था, हमें किस किसने कॉल की है, तो की है, ये किया है, कर चुके हैं, बातें की है। तो कॉल करने का काम किसने किया है, जिसने किया है वो है सब्जेक्ट, हम नहीं है। हमें तो कॉल किया है सब्जेक्ट ने। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है किस किसने कॉल किया है। तो कौन कौन है वो जिन्होंने कॉल किया है, तो कौन कौन है वो जिन्होंने कॉल किया है, वो एक से ज्यादा है, एक से ज्यादा है इसलिए हैव, क्योंकि थर्ड पर्सन प्लूरल के केस में क्या हो जाता है, हैव। तो किस किसने यानी कौन कौन, हु ऑल हैव, कॉल करने को कॉल कहते हैं, थर्ड फॉर्म लग गई कॉल्ड, किसे, हमें, us. Who all have called us. अगर ये सेंटेंस नेगेटिव हो जाता, हमें किस किस ने कॉल नहीं किया है, तो simply who all have not, not आ जाता, who all have not called us. मैंने इस युद्ध में अपने लोगों को खोया है। मैंने खोया है तो सब्जेक्ट हूं मैं, यानी कि आई। खोया है यानी मैं खो चुका हूं, लिया है, दिया है, खोया है, आया है, गया है, ठीक है। जब आप किसी को खो देते हैं, खोने को कहते हैं लूज, लूज की थर्ड फॉर्म लॉस्ट, वो यहां पर यूज होगी। अफर्मेटिव सेंटेंस है, सब्जेक्ट हूं मैं आई, आई हैव, आई के साथ तो हैव लगता है, आई हैव लॉस्ट, खोने को लॉस्ट, किसे खोया है, अपने लोगों को। I have lost my people, कहां खोया है, इस युद्ध में, in this war. I have lost my people in this war. Next sentence, आपने कईयों को गुमराह किया है। आपने कईयों को, कईयों को मतलब बहुतों को, बहुतों के लिए क्या बोलते हैं, मैनी, ठीक है। आपने गुमराह किया है, सब्जेक्ट आप हैं क्योंकि गुमराह करने का काम आपने किया है। गुमराह करने को कहते हैं मिसलीड करना, M I S L E A D, mislead, और इसकी थर्ड फॉर्म होती है misled, M I S L E D.
अफर्मेटिव सेंटेंस है, आपने किया है। यू, यू के साथ क्या लगता है? हैव। यू हैव, गुमराह करने को मिसलीड, उसकी थर्ड फॉर्म मिसलेड। किसे किया आपने गुमराह? कईयों को, many. You have misled many. अब जरा सोचिए कि इसी सेंटेंस को मैं यूँ ही नेगेटिव बना लेता हूँ। आपने कईयों को गुमराह नहीं किया है, negative. You have not misled many. ठीक है, क्या आपने कईयों को गुमराह किया है? क्या से शुरुआत कर दी, इंटेरोगेटिव बना दिया। हैव यू मिसलेड मैनी? क्या आपने कईयों को गुमराह नहीं किया है? Have you not misled many? Have you, have you not misled many? ठीक है, आपने कईयों को गुमराह क्यों किया है? क्यों के लिए why, why have you misled many? तो किसी भी सेंटेंस को आप इस तरह से भी सोचा करिए। ठीक है, कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। उस आदमी के भाई ने मुझे एक किताब दी है। दी है यानी वो मुझे दे चुका है। दी है, ली है, की है, यही है ना इसकी पहचान। अच्छा, किसने दी है? देने का काम किसने किया है? उस आदमी के भाई ने। तो उस आदमी का भाई, ये है मेरा सब्जेक्ट। कभी-कभी स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, सोचते हैं वो आदमी, दैट मैन। नहीं, सब्जेक्ट वो आदमी नहीं है, उस आदमी का भाई है। हमें एग्जैक्टली ये देखना है कि काम किया किसने है, देने का काम, किताब देने का काम किसने किया है? उस आदमी के भाई ने, उस आदमी ने नहीं। तो सब्जेक्ट है उस आदमी का भाई, अफर्मेटिव सेंटेंस है। उस आदमी का भाई को क्या कहूँ? दैट मैन्स, दैट मैन्स आदमी का, मैन्स ब्रदर, एक ही है, सिंगुलर है, थर्ड पर्सन है, हैज लगेगा। That man's brother has, that man's brother has, देने को गिव कहते हैं, उसकी थर्ड फॉर्म होती है गिवन। किसे दिया है? मुझे। गिवन मी, क्या दिया है? एक किताब, a book. That man's brother has given me a book. अच्छा, यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज और है, देखिए ये तो सब्जेक्ट है, that man's brother has given, यहाँ तक तो ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया मुझे दी है, मी मुझे, और क्या दी है? एक किताब। ठीक है, ये पूरा आया ऑब्जेक्टिव पार्ट में। तो मैं चाहूँ तो इसे ऐसे भी लिख सकता था, that man's brother has given a book, पहले लिख देता अ बुक टू मी, तो इस बात को मैं लिख देता हूँ that man's brother has given a book to me. तो किसी भी सेंटेंस को बनाने के कई तरीके हो सकते हैं, जो तरीका आपको कंफर्टेबल लगता हो उस तरीके से आप बना सकते हैं। अब ये सेंटेंस, आपने कौन-कौन सी फिल्में नहीं देखी हैं? कौन-कौन सी फिल्में, इसके लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर की वीडियो में बताया मैंने आपके लिए, आपको बताया था, जैसे कौन कौन से पेन, विच ऑल पेन्स, कौन कौन सी किताबें, विच ऑल बुक्स, कौन कौन सी फिल्में, विच ऑल मूवीज। नेगेटिव भी है, इंटेरोगेटिव भी है, सेंटेंस नेगेटिव भी है ना, इंटेरोगेटिव भी है। Which all movies have you, आपने नहीं देखी ना, आपका मतलब यू, यू के साथ हैव लगता है। Which all movies have you not, देखने को वॉच, वॉच की third form watched. Which all movies have you not watched. अभी हम सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं तो एग्जाम्पल्स मैं बहुत कम ले रहा हूं, लेकिन जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो एटलीस्ट 500 सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करेंगे अलग-अलग tense में, और मैं ही कराऊंगा आपको, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट tense पे, जो कि है प्रेजेंट का perfect continuous tense. Present perfect continuous tense बहुत ही इजी है, बिल्कुल ContinuousTense की तरह है। रहा है, रही है, रहे हैं। मैं खेल रहा हूं, आ रहा हूं, जा रहा हूं, रो रहा हूं, सो रहा हूं, वो आ रहे हैं, सब वैसा ही है। फर्क सिर्फ इतना है, इस tense में समय से का जिक्र हो जाता है, समय से। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आपके सामने दो सेंटेंस लिखे हैं, मैं खेल रहा हूं, ये तो Present Continuous Tense में हमने सीखा I am playing, लेकिन इस सेंटेंस में देखिए थोड़ा सा फर्क है। मैं सुबह से खेल रहा हूं, मैं खेल रहा हूं लेकिन सुबह से, तो किसी समय से का जिक्र हो गया, सुबह से, बचपन से, दो साल से, दो मिनट से, दो दिन से, इस तरह से बताया जाएगा। तो फर्क क्या आता है, जैसे यहां पर आई के साथ एम लगा, I am playing. इस tense में जो हमारी ऑक्सिलरी वर्ब होती है वो होती है हैज बीन या have been, ठीक है। आप ये जानते हैं कि सब्जेक्ट अगर आई है, मैं, आई के साथ तो हैव लगता है, ये तो हमने प्रेजेंट परफेक्ट में भी देखा पिछले tense में। तो अगर मुझे इस सेंटेंस को बनाना है तो मैं खेल रहा हूं के लिए I am playing नहीं कहूंगा, मैं क्या करूंगा, I have been, उसके बाद खेलने को प्ले, प्लेइंग। अच्छा, इसके बाद देखिए ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यहां पर कुछ नहीं है। मान लीजिए ऐसा होता कि मैं सुबह से फुटबॉल खेल रहा हूं तो फुटबॉल मेरा ऑब्जेक्ट होता, लेकिन I have been playing, object कुछ है नहीं। अब सिंस या फॉर का यूज करना है, उसके बाद टाइम, से के लिए सिंस या फॉर किसका यूज करूं, और सुबह के लिए तो मैं कह दूंगा मॉर्निंग। तो ये बात मैंने आपको एक वीडियो में बताई है कि समय से के लिए हम सिंस या फॉर का यूज करते हैं, से के लिए तो सिंस या फॉर, लेकिन कहां पर सिंस कहां पर फॉर, सुबह से मॉर्निंग के साथ में हम लगाते हैं सिंस। अभी मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाता हूं, सब क्लियर हो जाएगा।
यहां पर मुझे कहना है since morning, I have been playing since morning. तो आपने देखा प्रेजेंट कंटिन्यूअस में एम और यहां हो गया हैव बीन। तो ऐसा होता है, जैसे देखिए एम इज एम और आर, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ये तीन ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती हैं, जबकि present perfect continuous tense में हैज बीन या हैव बीन। फर्क ये है कि थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इज लग जाता है, आई के साथ एम लग जाता है और प्लूरल के साथ में आर लग जाता है। ये बात प्रेजेंट कंटिन्यूअस में बताई। यहां पर थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ में हैज बीन लग जाता है और बाकी सभी के साथ में हैव बीन लग जाता है। ठीक है, अच्छा अब उस स्लाइड को देख लेते हैं, सिंस या फॉर। आपको पता तो लगे कि कहां पर सिंस का यूज करना है, कहां पर फॉर का यूज करना है। ये देखिए स्लाइड, से के लिए या तो सिंस का यूज या फॉर का यूज। सिंस का यूज किसी बीते निश्चित समय से, since a point in time in the past. अच्छा, आपको कितना समझ में आता है इस बात को भूल जाइए, ऐसे ध्यान रखिए। देखिए अगर मैं कहूं कि मैं दो बजे से खेल रहा हूं तो एग्जैक्ट दो बजे ना एक टाइम है, एक निश्चित समय है, इसलिए उसके साथ सिंस लगेगा। तो से के लिए तो लग जाएगा सिंस और दो बजे के लिए टू ओ क्लॉक। तो दो बजे से सिंस टू ओ क्लॉक, या मैं कह रहा हूं सुबह दो बजे से, तो मैं कह सकता हूं सिंस टू ए एम, शाम के दो बजे से यानी दोपहर के सिंस टू पी एम। 1998 से किसी भी साल के साथ, कि जैसे 1998 से, 2002 से, 2020 से, 1947 से, यहां पर भी सिंस का यूज। मॉर्निंग से सिंस मॉर्निंग। अच्छा, मैंने यहां पर द क्यों लिखा है? इसका मतलब यह है, आप चाहे तो कहिए सिंस मॉर्निंग, जैसा मैंने पिछले सेंटेंस में कहा, या फिर आप द का यूज कर लीजिए सिंस द मॉर्निंग। उसी तरह से सिंस इवनिंग या since the evening, since afternoon या since the afternoon, since night या सिंस द नाइट। किसी भी डे के साथ में भी सिंस लगता है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yesterday के साथ भी सिंस लगता है, सिंस यस्टरडे यानी कल से, परसों से day before yesterday, since day before yesterday. जन्मदिन से सिंस बर्थडे, एनिवर्सरी से सिंस एनिवर्सरी, उस दिन से सिंस दैट डे, बचपन से सिंस चाइल्डहुड, जवानी से जब आप 18 साल के हो जाते हैं आप एडल्टहुड में आ जाते हैं सिंस एडल्टहुड, जन्म से सिंस बर्थ, शुरुआत से सिंस बिगनिंग। अच्छा, यहां पर जैसे ये ना सिंस यू आर हियर, जब से आप यहां हो, अगर किसी सेंटेंस में ऐसा है ना जैसे मैं खेल रहा हूं जब से आप यहां हो, तो आई हैव बीन प्लेइंग, मैं खेल रहा हूं सिंस यू आर हियर।
मैं यहाँ हूँ जब से आप निकले। I have been here, मैं यहाँ हूँ, I have been here since you left, जब से आप निकले। यहाँ पर तो आ रहा है since I left, I left, you left, we left, they left, ठीक है। मैं यहाँ हूँ जब से आपने मुझे कॉल किया। I have been here. अब देखिए मैं कह रहा हूँ मैं यहाँ हूँ, वैसे तो ऐसा कहा जाता है I am here, लेकिन जब से आपने मुझे कॉल किया तो एक समय से का जिक्र हो गया, तो एम की जगह क्या हो जाएगा, have been. I have been here, मैं यहाँ हूँ, I have been here since you called me. अभी आगे आप डिटेल में समझेंगे, अभी सिर्फ मैं एक आइडिया दे रहा हूँ कि सिंस का यूज कहाँ कहाँ पे देखिए होता है, ताकि सेंटेंस को जब हम बनाएँ तो आप ध्यान रखें किसी भी डे के साथ, मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, नाइट के साथ, किसी भी ईयर के साथ, किसी भी टाइम के साथ, childhood, adulthood, birth, beginning, yesterday, day before yesterday, ठीक है। और फॉर का यूज हमेशा किसी बीते समय की अवधि से, बस ये ध्यान रखिए। ड्यूरेशन सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ड्यूरेशन। किसी भी ड्यूरेशन ऑफ टाइम के साथ में जब हम अवधि बताते हैं उसके साथ फॉर का यूज होता है। दो सेकंड से, दो मिनट से, जब हम कहते हैं ना दो मिनट से खेल रहा हूं, तो दो मिनट एक पीरियड ही तो है, एक ड्यूरेशन ही तो है, पीरियड है या ड्यूरेशन है। दो सेकंड से, दो मिनट से, दो घंटे से, दो दिन से, दो हफ्ते से, दो महीने से, दो साल से, फॉर अ लॉन्ग, लंबे समय से, लंबे समय से के लिए फॉर अ लॉन्ग भी कह सकते हैं, फॉर अ लॉन्ग टाइम भी कह सकते हैं। जैसे मैं कहूँ मैं लंबे समय से खेल रहा हूँ, I have been playing for a long, या I have been playing for a long time, I have been playing for a while. For a while का मतलब थोड़े समय से, और थोड़े समय से के लिए फॉर अ वाइल भी कह सकते हैं, फॉर अ शॉर्ट वाइल भी कह सकते हैं। मैं कई दिनों से खेल रहा हूँ, I have been playing for many days. मैं कई घंटों से खेल रहा हूँ, I have been playing for many hours, I have been playing for many years, I have been playing for many centuries, कई शताब्दियों से। I have been playing for few seconds, मैं कुछ सेकंड से खेल रहा हूँ। I have been playing for few minutes, कुछ मिनट से खेल रहा हूँ, कुछ घंटों से खेल रहा हूँ, कुछ दिनों से खेल रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हम सिंस और फॉर का यूज करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर कहता मैं कई दिनों से खेल रहा हूं, तो मैं क्या कहता, I have been playing for many days, क्योंकि कई दिनों से ये ड्यूरेशन है, पीरियड है, उसके साथ में फॉर का यूज करता, ठीक है। अगर मैं कहता मैं दो बजे से खेल रहा हूं, तो मैं कहता सिंस टू ओ क्लॉक।
मैं कुछ मिनटों से खेल रहा हूं, कुछ मिनट से, तो तब सिंस का यूज नहीं करता, तब मैं क्या कहता, फॉर अ फ्यू मिनट्स। ठीक है, तो एक आइडिया मैं आपको दे रहा हूं। अब हम लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। वो काफी देर से खिड़की से झांक रहा है, रहा है, रही है, रहे हैं, हमारे दिमाग में तुरंत आया कि ये कंटिन्यूअस है क्योंकि सब्जेक्ट किसी काम को कर रहा है, झांकने के काम को कर रहा है। ठीक है, लेकिन तभी हमने ये बात नोट की, काफी देर से यानी किसी समय से की बात हो गई, और जैसे ही समय से का जिक्र हो गया तुरंत दिमाग में आया सिंस या फॉर में से किसी एक का यूज होगा, तो ये हो गया है प्रेजेंट का परफेक्ट कंटिन्यूअस। ऐसे में सेंटेंस को बनाने का तरीका बदल जाएगा। सब्जेक्ट कौन है? वो, he, he has been, he has been. अब ही के साथ इज नहीं लगेगा, हैज बीन लगेगा। और झांकना, झांकने को क्या कहते हैं? झांकने को कहते हैं peep, P double E P. He has been peeping, झांक रहा है, ही हैज बीन पीपिंग खिड़की से, थ्रू द विंडो। थ्रू का यूज करते हैं हम जब हम किसी चीज के आर पार की बात करते हैं। जैसे खिड़की है, खिड़की के पार झांक रहे हैं ना हम, तो उस पार तक जा रही है ना हमारा vision. He has been peeping through the window, खिड़की से झांक रहा है ना, खिड़की के थ्रू। काफी देर से, समय से की बात हो गई। काफी देर से क्या है, ड्यूरेशन है, काफी समय, ये तो ड्यूरेशन है, अवधि है। फॉर अ लॉन्ग, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया भी आपको, फॉर अ लॉन्ग मतलब काफी देर से। He has been peeping through the window for a long, यहां पर थोड़ा सा गैप है, ठीक है, द के बाद विंडो। वो लड़की 1998 से यहां रह रही है, रह रही है, रहना, लिव, लिव मतलब रहना, रहा है, रही है, रहे, कंटिन्यूअस है, ठीक है, लेकिन समय से की तो बात हो गई है। और 1998 तो डेफिनेट पॉइंट इन टाइम है, एक साल है, और साल के साथ तो सिंस लगता है, ठीक है। कौन रह रही है? वो लड़की, सब्जेक्ट है वो लड़की, दैट गर्ल। अब ये तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, अगर ये ContinuousTense होता तो इज लगता, लेकिन यहां पर लगेगा has been. That girl has been, that girl has been living, यहां रह रही है ना, लिविंग हियर कब से? 1998 से, सिंस 1998।
अब ये दो सेंटेंस देखिए, काफी इंटरेस्टिंग सेंटेंस हैं। 25 साल से यहाँ कौन रह रहा है? 25 साल से, 25 ईयर से यहाँ कौन रह रहा है? ऐसा सेंटेंस आया, आपने तुरंत सोचा कि ये इंटेरोगेटिव तो है, कौन रह रहा है, ठीक है, हु, हु आ गया, रहा है, रही है, रहे, Continuous Tense है। लेकिन तभी आपने इस बात को अपने दिमाग में सोचा कि 25 साल से, यहाँ तो समय से की बात हो गई, इसका मतलब ये कंटिन्यूअस नहीं है, ये परफेक्ट कंटिन्यूअस है। और कौन रह रहा है, कौन। अब देखिए इस सेंटेंस में अगर मैं आपसे पूछूँ बताइए सब्जेक्ट कौन है, तो जो रह रहा है वही तो सब्जेक्ट है, और उसी सब्जेक्ट के बारे में पूछ रहे हैं कि कौन रह रहा है। तो कौन रह रहा है स्पेशल केस में आएगा, क्योंकि W H family member subject को ही रेफर कर रहा है। हु हैज बीन रह रहा है, तो इसका मतलब कोई एक ही आदमी की बात हो रही है। अगर मैं ऐसा पूछता 25 साल से यहाँ कौन रह रहे हैं, कौन कौन रह रहे हैं, इसका मतलब मैं एक से ज्यादा लोगों की बात कर रहा होता, तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर ऐसे सब्जेक्ट को रेफर करता जो एक से ज्यादा है। ऐसे में मैं हैव का यूज करता। लेकिन मैं कह रहा हूं 25 साल से यहां कौन रह रहा है, हु हैज बीन, रहने को लिव कहते हैं, लिविंग कहां रह रहा है, यहां, लिविंग हियर 25 साल से, 25 साल ये तो ड्यूरेशन है, पीरियड है, ऐसे केस में यूज करेंगे फॉर, फॉर 25 ईयर्स। ठीक है, तो कैसे बनाएँगे सेंटेंस को, who has been living here, who has been living here for 25 years. अब इस सेंटेंस को देखिए, सुबह से ये काम किसका बेटा कर रहा है, रहा है, रही है, रहे आ गया, सिंपल सी बात है, कंटिन्यूअस है, लेकिन सुबह से आ गया, इसका मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस है। ठीक है, क्वेश्चन मार्क है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, किसका बेटा कर रहा है। अब अगर मैं आपसे पूछूँ बताइए सब्जेक्ट क्या है, सोचिए, कर रहा है, करना, कौन कर रहा है, किसके बारे में पूछ रहे हैं, कौन कर रहा है, यही तो पूछा जा रहा है, कौन कर रहा है। मैं पूछ रहा हूँ किसका बेटा कर रहा है, तो आपका जवाब क्या हो सकता है, राहुल का बेटा कर रहा है, या रवि का बेटा कर रहा है, या मयंक का बेटा कर रहा है। जो कर रहा है उसी के बारे में पूछ रहे हैं, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है, तो सब्जेक्ट के बारे में पूछा जा रहा है। किसका बेटा, हुज सन। ये बात मैंने डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के वीडियो में बताई आपको। हुज सन हैज बीन कर रहा है, डूइंग क्या, ये काम ऑब्जेक्ट में, दिस वर्क सुबह से, since morning. Whose son has been doing this work since morning.
तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको थोड़ा आसानी हो रही है समझने में कि स्ट्रक्चर्स के हिसाब से कैसे बनाते हैं सेंटेंस। जैसे मान लीजिए मुझे कहना है मैं दो घंटे से लिख रहा हूं। कौन लिख रहा है? मैं लिख रहा हूं, तो मैं आई, आई हैव बीन, लिखने को राइट कहते हैं, writing for two hours. I have been writing for two hours. अगर इसी सेंटेंस को नेगेटिव कर दूं, मैं दो घंटे से नहीं लिख रहा हूं, नेगेटिव, नेगेटिव में नॉट आ जाता है। कहां पर आता है ये इंपॉर्टेंट है, हैव और बीन के बीच में आता है, हैव और बीन के बीच में। I have not been writing for two hours. अब अगर इसी सेंटेंस को इंटेरोगेटिव कर दूं, क्या मैं दो घंटे से लिख रहा हूं, क्या, तो हैव उठ के शुरुआत में आ जाएगा ना। ये देखिए इंटेरोगेटिव में, have I been writing for two hours, have I been writing for two hours. और अगर मैं कह दूं कि मैं दो घंटे से क्यों लिख रहा हूं, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्यों लिख रहा हूं, why, why have I been writing for two hours. अब आप सोचिए, एक चीज आप सोचिए, अगर मैं आपसे कहूं दो घंटे से कौन लिख रहा है, दो घंटे से कौन लिख रहा है, तो जो लिख रहा है वही तो सब्जेक्ट है। कौन लिख रहा है, ये देखिए कौन, हु, और वो इस सब्जेक्ट को ही रेफर कर रहा है। हु हैज बीन, कौन लिख रहा है, तो कोई एक व्यक्ति की बात हो रही है, कौन लिख रहा है, who has been writing for two hours. या मैं कहूं दो घंटे से कौन कौन लिख रहे हैं, वो एक से ज्यादा हो गए। कौन कौन, कौन कौन के लिए क्या आएगा, हु ऑल, कौन कौन, हु ऑल हैव बीन। अब हैव क्यों लगा, क्योंकि वो एक से ज्यादा है और ज्यादा के केस में हैव आता है। Who all have been writing for two hours. तो सेंटेंस को हमें समझना है। अब देखिए एक सेंटेंस रखता हूं, वो खेल रहा है। आप सोचेंगे सर ये सेंटेंस तो इस tense का है ही नहीं, क्योंकि यहां पर तो समय से की बात ही नहीं हो रही है। हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, ये इस tense का नहीं है। कैसे बनेगा ये सेंटेंस? ये तो ContinuousTense का है, रहा है, रही है, रहे, वो खेल रहा है, ही इज प्लेइंग, बिल्कुल ठीक। अगर मुझे इस सेंटेंस को, ये मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूं, थोड़ा सा दिमाग खोलिए अपना। अगर इस सेंटेंस को नेगेटिव बना दूं कि वो नहीं खेल रहा है, तो मैं कैसे बोलूंगा, he is not playing, he is not playing. अगर मैं कहता हूं क्या वो खेल रहा है, क्या, क्या से शुरुआत करता हूं तो इज तो शुरुआत में आ जाएगा, ऐसा ही होता है ना हर बार, इज ही प्लेइंग। और फिर अगर मैं कह दूं वो क्यों खेल रहा है, तो क्यों के लिए शुरुआत में वाई आ जाएगा। वो कहाँ खेल रहा है, शुरुआत में वेयर आ जाएगा। वो, अ, किसके साथ खेल रहा है, विद हुम आ जाएगा। किसके साथ के लिए विद हुम, ये मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं, लेकिन यहां पर क्यों लाया हूं इसके पीछे एक कारण है। पहले इसे देख लीजिए, with whom is he playing, वो किसके साथ खेल रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैंने कहा वो कब से खेल रहा है, अब इस सेंटेंस को देखिए, वो कब से खेल रहा है, आपको लगेगा कि ये सेंटेंस भी तो कंटिन्यूअस का ही है, लेकिन अब ये कंटिन्यूअस का नहीं रहा, अब ये हो गया है present perfect continuous का। ऐसा क्यों? यहां पर आ गया कब से, वो कब से खेल रहा है, यानी किस समय से खेल रहा है, तो समय से का जिक्र हो गया, इसका मतलब ये तो परफेक्ट कंटिन्यूअस बन गया। और कब से को हम क्या कहते हैं? सिंस when. और वैसे भी आप सोचिए, अगर मैं आपसे पूछूं वो कब से खेल रहा है तो आपका आंसर क्या होगा? आप कहेंगे वो दो घंटे से खेल रहा है, या आप कहेंगे दो मिनट से खेल रहा है, या आप कहेंगे कल से खेल रहा है, या आप कहेंगे दो बजे से खेल रहा है, यानी कुछ ना कुछ समय के बारे में बताएंगे। तो जब भी समय से की बात हो गई तो रहा है, रही है, रहे हैं, ये परफेक्ट कंटिन्यूअस बन जाता है। ऐसे में जो इंटरोगेटिव सेंटेंस है इसको आप ऐसे नहीं बना सकते since when is he playing, ऐसे नहीं बना सकते। देखिए मैं लिख के बता देता हूं, since when is he playing. जब आप ContinuousTense पढ़ रहे थे, अगर मैं इस सेंटेंस को देता तो उस समय आप ऐसे ही बनाते, लेकिन उस समय सेंटेंस को मैंने इसलिए नहीं दिया, मैंने कब से इसलिए नहीं कहा कहीं पे भी सेंटेंस में, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे इसे परफेक्ट कंटिन्यूअस में कवर करना है। क्योंकि यहां पर समय से की बात हो गई, इस तरह से सेंटेंस को बनाना बिल्कुल गलत है। ये कैसे बनेगा? कब से को हम कहते हैं since when, since when has he been playing, वो कब से खेल रहा है, since when has he been playing. तो यहां पर इज नहीं आएगा, यहां क्या आएगा? हैज, और फिर ही के बाद बीन। इस tense में ऐसा ही तो होता है, सब्जेक्ट से पहले हैज आता है या हैव आता है, सब्जेक्ट के बाद बीन आता है। Since when has he been playing. बाकी practice makes a man perfect, जितनी प्रैक्टिस उतना परफेक्शन। अब हम मूव करते हैं Past Indefinite Tense पे। Past Indefinite Tense बहुत ही इंपॉर्टेंट tense है, वो इसलिए क्योंकि ये इकलौता ऐसा tense है जिसमें अफर्मेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के साथ में हमेशा वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये गलती आपको कभी नहीं करनी है। नेगेटिव सेंटेंस जब इसके बनते हैं उसमें डिड आता है, लेकिन अफर्मेटिव सेंटेंस में डिड नहीं आता है, एक ये बात। और जब भी सेंटेंस में do I, does I, did I, जैसे do does present indefinite tense में आता है, तो इसमें जब डिड आता है तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। तो ये हमें समझना है कि Past Indefinite Tense में केवल अफर्मेटिव सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है, बाकी हर जगह, चाहे इंटेरोगेटिव हो, नेगेटिव हो, नेगेटिव इंटेरोगेटिव, हर जगह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो एक तो बात ये हो गई। अब आता है पॉइंट कि इसकी पहचान क्या है। तो देखिए इसकी पहचान दो तरीके से हम कह सकते हैं, दोनों को एक एक करके डिस्कस करेंगे क्योंकि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं।
पहली पहचान है आया। जैसे मैं कहूं वो घर आया, आया गया, उठा बैठा, सोया रोया, हंसा जागा, नाचा गाया खेला, उसने ये किया, उसने मुझसे पेन लिया, उसने मुझे पेन दिया, उसने किताब ली, उसने ये काम, उसने गलती की, उसने मुझसे कुछ लिया, है ना, ली दी की, इस तरह के सेंटेंसेस। दूसरा ताते ती पे अभी हम आएंगे, उससे पहले देखिए इस tense में कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे कोई भी हो, सेंटेंस में डिड का ही यूज होता है नेगेटिव इंटेरोगेटिव नेगेटिव इंटेरोगेटिव में। तो सेंटेंस कुछ भी हो तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसको यहां से हटा देते हैं, क्योंकि कोई भी सब्जेक्ट हो रूल तो सेम होगा। सब्जेक्ट वाले पोर्शन को तो हटा ही दिया क्योंकि उसकी जरूरत ही नहीं है। कोई भी सब्जेक्ट हो तो रूल तो सेम रहने हैं, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। लेकिन एक सेंटेंस आपके सामने है, उसकी बेटी ने एक सिक्का निगल दिया। सिक्का यानी कि कॉइन, एक कॉइन को ना उसने गले से अंदर डाल दिया, निगल दिया। इस सेंटेंस को हमें बनाना है। यहां पर जैसे आपने देखा दिया, आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा नाचा गाया, दिया लिया, ली दी की, आपके दिमाग में तुरंत आया ये तो Past Indefinite Tense है। और मैं आपको ये बता दूं, अगर मैं यहां पर है लगा दूं, उसकी बेटी ने एक सिक्का निगल दिया है, जैसे मैंने है लगाया, निगल दिया है मतलब निगल चुकी है, तो वो हो जाएगा प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस। तो जब भी इस कैटेगरी में ये जो पहचान है, इसमें अगर आपने है, हैं, हो, हूं लगा दिया तो वो सेंटेंस बन जाता है प्रेजेंट का परफेक्ट। और अगर आपने इसके एंड में था लगा दिया, निगल दिया था, आया था, गया था, लिया था, ली थी, तो वो बन जाएगा पास्ट का परफेक्ट, जो हम अब थोड़ी देर में समझेंगे। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाया जाए, सबसे पहले देखिए कि सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट वो होता है जो उस काम को करता है। निगलने के काम को किसने किया? उसकी बेटी ने, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। अफर्मेटिव सेंटेंस है क्योंकि सेंटेंस में नॉट भी नहीं है तो नेगेटिव नहीं है, और ना ही कोई प्रश्न पूछा तो इंटेरोगेटिव नहीं है। और यहां पर काम क्या किया है सब्जेक्ट ने? निगलने का। क्या आपको पता है निगलने को क्या कहते हैं? निगलने को कहते हैं स्वालो। अभी मैं लिखता हूं तो स्पेलिंग आप देखेंगे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। सब्जेक्ट है उसकी बेटी, हिज डॉटर। निगल दिया, अब निगलने को कहते हैं swallow, S W A double L O W, swallow. अब स्वालो का मतलब है निगलना, लेकिन ये तो फर्स्ट फॉर्म हुई। कोई भी वर्ब पहले तो फॉर्म जो उसकी बेस फॉर्म होती है फर्स्ट फॉर्म होती है। अब इसकी जब सेकंड फॉर्म होती है वो होती है swallowed. His daughter swallowed objective part, क्या निकला? एक सिक्का, a coin. Simple. His daughter swallowed a coin. अब इस सेंटेंस को बना लेते हैं नेगेटिव। उसकी बेटी ने एक सिक्का नहीं निगला, तो उसकी बेटी ने एक सिक्का नहीं निगला, तो मैंने ऐसा तो नहीं कहा नहीं निगल दिया, क्योंकि नहीं निगल दिया ऐसा कभी हम हिंदी में भी नहीं बोलते, हम ऐसे ही तो कहते हैं नहीं निगला, तो आया गया उठा बैठा निगला, ठीक है, Past Indefinite Tense का negative sentence. His daughter did not, अब डिड आ जाएगा, डिड नॉट, और निगलने को कहते हैं स्वालो, तो फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी केवल swallow. His daughter did not swallow a coin, तो इसे लिख देते हैं। अगर इसी सेंटेंस को मैं इंटेरोगेटिव कर दूं और इससे पहले क्या कह दूं, क्या उसकी बेटी ने सिक्का निगल दिया, क्या उसकी बेटी ने, तो ऐसे में डिड, शुरुआत डिड से होगी, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो नहीं आएगा ना, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। आप कह सकते हैं हाँ निगल दिया, या आप कह सकते हैं नहीं, तो हाँ या ना, यस या नो, तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो नहीं आएगा। डिड, डिड से शुरुआत हो जाएगी और सब्जेक्ट है उसकी बेटी, his daughter swallow a coin, did his daughter swallow a coin. और अगर इसी सेंटेंस को नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना है, क्या उसकी बेटी ने सिक्का नहीं निगला, नहीं निगला तो नेगेटिव भी हो गया, और क्या से क्वेश्चन की शुरुआत हो गई तो इंटेरोगेटिव भी है, तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद आपको पता ही है हमेशा नॉट का यूज सब्जेक्ट के तुरंत बाद करते हैं नेगेटिव इंटेरोगेटिव में। तो did his daughter not swallow a coin. अब आपको ये क्लियर हो रहा है कि किस तरह से सेंटेंस को बनाया जा रहा है, अफर्मेटिव, नेगेटिव, नेगेटिव, इंटेरोगेटिव या इंटेरोगेटिव, ठीक है। अब एक सेंटेंस लेते हैं, उसकी बेटी ने क्या निगला, उसकी बेटी ने क्या निगला, आप पूछ रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में तो दे नहीं सकते, यस या नो, हाँ या ना, ऐसा बोलेंगे तो कुछ सेंस ही नहीं निकलेगा, बताना पड़ेगा कि क्या निकला। तो क्या के लिए W H family member what, what did उसकी बेटी, सब्जेक्ट है हिज डॉटर स्वालो, ठीक है, what did his daughter swallow, इसको लिख देते हैं। अगर सेंटेंस हो उसकी बेटी ने कैसे निगला, कैसे आ जाए, क्या की जगह अगर मैं कह दूं कैसे निगला, तो फिर व्हाट की जगह क्या आ जाएगा, हाउ, हाउ मतलब कैसे, how did his daughter swallow, उसकी बेटी ने कब निगला, कैसे की जगह मैं कह देता हूं कब निगला, तो कब के लिए क्या आ जाएगा, व्हेन। उसकी बेटी ने कहां निगला, कहां कह दूं, तो कहां के लिए क्या आ जाएगा? वेयर। इसी तरह से तो सेंटेंस बनते हैं। अच्छा, कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। उसने चाकू फर्श पर गिरा दिया। फर्श पर गिरा दिया यानी फ्लोर पर गिरा दिया, ठीक है। चाहे हम हिंदी में ऐसा भी कहते हैं, उसके, उसने चाकू जमीन पर गिरा दिया। जमीन मतलब वही फर्श है ना। किसने गिरा दिया? उसने गिरा दिया। अगर कोई लड़का है तो ही, लड़की है तो शी, ठीक है। मैं मान लेता हूं लड़का है ही, उसने गिरा दिया, गिराने का काम उसने किया तो सब्जेक्ट है वो। गिराना, गिराने को क्या कहते हैं? जब आप किसी चीज को छोड़ देते हैं, अपने हाथ से गिरा देते हैं, ड्रॉप करना, ठीक है, ड्रॉप। तो क्रिया है ड्रॉप, ड्रॉप की सेकंड फॉर्म होती है ड्रॉप्ड। और क्या गिरा दिया? चाकू। ही ड्रॉप्ड द नाइफ, चाकू, चाकू को नाइफ कहते हैं। कहां पर? फर्श पर, on the floor. He dropped the knife on the floor. अब मुझे नहीं लगता कि नेगेटिव या इंटेरोगेटिव को लिखने की जरूरत है, क्योंकि आप कितने एक्सपर्ट हो गए हैं अब। देखिए, अगर मान लीजिए इस सेंटेंस को नेगेटिव बना लूं, उसने चाकू फर्श पर नहीं गिराया, नहीं गिराया, तो मैंने ये नहीं कहा नहीं गिरा दिया। तो जब आप सेंटेंस को अफर्मेटिव बोलते हैं तो कई बार चीजों को अलग वे में बोलते हैं, लेकिन जब नेगेटिव बोलते हैं तो थोड़ा अलग वे में बोलते हैं, लेकिन सेंस तो एक ही होता है, बात का तो मतलब एक ही होता है। तो उसने चाकू फर्श पर नहीं गिराया, ही नेगेटिव है, he did not drop the knife on the floor, he did not drop the knife on the floor. अगर मैं कहूं क्या उसने चाकू फर्श पर गिरा दिया, क्या उसने चाकू फर्श पर गिरा दिया, interrogative sentence, did he drop the knife on the floor, did he drop the knife on the floor. और नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस, क्या उसने चाकू फर्श पर नहीं गिराया, ठीक है। इस सेंटेंस को जरा बना लेता हूं क्योंकि कुछ इससे रिलेटेड एक चीज और बतानी है आपको। क्या उसने चाकू फर्श पर नहीं गिराया, did he not drop the knife on the floor, did he not drop the knife on the floor. अब ये देखिए, ये जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है नेगेटिव भी है, है ना। जब भी कभी आप देखें कि कोई सेंटेंस नेगेटिव इंटेरोगेटिव है तो ये तो अंडरस्टूड है कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट आता है, ठीक है। लेकिन उस सेंटेंस की जो भी ऑक्सिलरी वर्ब है, जैसे कि Past Indefinite Tense में डिड है, डिड के साथ आप नॉट को मिला करके, जोड़ करके, इसे कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट करके, कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं इसे, कॉन्ट्रैक्ट करके भी आप कह सकते हैं, यानी कि डिड के साथ नॉट को मिला दिया, तो कैसे कह सकते हैं, डिंट ही, डिंट, देखिए डिंट, ये इसे डिंट भी कहते हैं और इसे डिंट, मैं लिख देता हूं, डिंट भी कहते हैं, इसे कई लोग डिडंट भी कहते हैं, दोनों तरीके से प्रोनाउंस किया जा सकता है।
Didn't he drop, अब नॉट तो यहां आ गया, didn't he drop the knife on the floor. और इस तरह से इंग्लिश बोलते वक्त अक्सर कहा जाता है, बजाय इतना लंबा कहने के did he not drop, इतना नहीं कहते, क्या कहते हैं, didn't he drop, didn't he drop, क्या उसने नहीं गिराया, didn't he drop the knife on the floor, didn't he drop the knife on the floor. ठीक है, तो ये नॉलेज आपको मिला। अब देखिए, मान लीजिए मैं एक सेंटेंस लेता हूं, उसने फर्श पर क्या गिराया, इस सेंटेंस को लेते हैं। इस सेंटेंस को अगर आपको बनाना है, उसने फर्श पर क्या गिराया, तो इंटरोगेटिव है, क्या गिराया तो बताना पड़ेगा कि क्या गिराया, ठीक है, पता है तो बताएंगे, नहीं पता है तो बोलेंगे नहीं पता है मुझे। लेकिन यहां पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो आएगा, क्योंकि हाँ या ना में आप जवाब नहीं दे सकते यस या नो में। तो what did he, उसने फर्श पर क्या गिराया, what did he drop on the floor, what did he drop on the floor. ठीक है, अच्छा अब एक काम और करते हैं, सेंटेंस लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे एक सेंटेंस लेते हैं, उसने फर्श पर चाकू किस वजह से गिराया, उसने फर्श पर चाकू किस वजह से गिराया, जरा इस सेंटेंस को बनाते हैं। जैसे आपने देखा आया गया उठा बैठा रोया सोया हंसा जागा नाचा गाया गिराया लिया दिया ली दी की, आपने तुरंत समझा Past Indefinite Tense है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। किस वजह से डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आएगा, किस वजह से। तो वैसे तो अगर हम इस सेंटेंस को ऐसे कहें उसने फर्श पर चाकू क्यों गिराया, तो बात तो लगभग एक ही है, लेकिन खास जैसे हम हिंदी में कह देते हैं ना किस वजह से गिराया, यानी क्या कारण था, तो इसके लिए इंग्लिश में कहते हैं for what reason, for what reason, interrogative sentence, for what reason did he drop the knife on the floor, for what reason did he drop the knife on the floor. ठीक है, अच्छा अगर होता उसने फर्श पर चाकू कब गिराया, कब, तो फॉर what reason की जगह पे मैं क्या कह देता, when, when मतलब कब। उसने फर्श पर चाकू आ, कैसे गिराया, कैसे, हाँ ठीक है ये भी हो सकता है, एक बड़ा इंटरेस्टिंग है कि चाकू कैसे गिराया, ऐसे गिराया, ऐसे गिराया, कैसे गिराया, तो कैसे के लिए क्या कह देते, how, how did he drop the knife on the floor. यहां पर पेन किसने फेंका, फेंका, आया गया उठा बैठा रोया सोया हंसा जागा नाचा गाया फेंका डांटा लिया दिया, यही सब होते हैं सेंटेंस। किसने फेंका, इंटरोगेटिव है, पास्ट इंटर, Past Indefinite Tense का इंटरोगेटिव सेंटेंस है। ठीक है, अच्छा बताइए सब्जेक्ट क्या है, क्या आ रहा है आपके मन में, क्या है सब्जेक्ट, सोचिए। सबसे पहले बस दिमाग में ये जोर डालिए कि जो भी क्रिया है, क्रिया क्या है, फेंकना, किसने किया फेंकने का काम बताइए, वो होगा सब्जेक्ट। यहां तो सब्जेक्ट दिया ही नहीं है।
किसने फेंका? जिसने फेंका वही तो सब्जेक्ट है। अगर मैं कहूं कि यहां पर पेन राहुल ने फेंका तो सब्जेक्ट है राहुल, रोहन ने फेंका तो रोहन है सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है, तो फिर ये नहीं, फिर तो ये आ जाएगा स्पेशल केस जहां पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर, यानी जो क्वेश्चन का डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है वो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहा है। ठीक है, तो ये सेंटेंस अब इस हिसाब से बनेगा, किसने फेंका, यानी कौन है वो जिसने फेंका। तो कौन के लिए क्या आएगा? हु, हु, और फेंकने को कहते हैं throw, T H R O W, throw की सेकंड फॉर्म आएगी, हु थ्रू, सेकंड फॉर्म होती है threw, T H R E W, who threw, क्या फेंका? द पेन, कहां पर? यहां पर, here. Who threw the pen here, ये लिख लेते हैं। अब आपने एक बात नोट की, अगर कोई व्यक्ति केवल ये नियम जानता है, ये रूल्स जानता है, उसको ये पता ही नहीं है, तो ऐसे केस में इंटरोगेटिव सेंटेंस को कैसे बनाता? वो ऐसे बनाता, हु डिड, बोलता सब्जेक्ट तो पूछा ही गया है, सब्जेक्ट तो दिया नहीं है, who did throw, first form throw, threw की, the pen here, who did throw the pen here. लेकिन वो गलत सेंटेंस है, इनकरेक्ट है, क्योंकि सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है, इस तरह से बनेगा। और आप ये जानते हैं कि स्पेशल केस के अंदर जो इंटरोगेटिव, नेगेटिव इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव जो है वो अफर्मेटिव की तरह बनता है, देखिए अफर्मेटिव की तरह, और जो नेगेटिव इंटरोगेटिव है वो देखिए नेगेटिव इंटरोगेटिव की तरह बनता है। समझे? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब इस सेंटेंस को देखिए, उसे किसने डांटा, यहां पर भी डांटने का काम किसने किया उसी के बारे में पूछा जा रहा है। उसे किसने डांटा? हु, डांटने को स्कॉल्ड कहते हैं, स्कॉल्ड की second form scolded, who scolded him, उसे किसने डांटा। अच्छा, जिसे डांटा अगर वो लड़की हो तो हर, लड़का हो तो हिम, है ना। हु स्कॉल्डेड हिम बन गया सेंटेंस। अब इस सेंटेंस को देखिए, इन दोनों में देखिए थोड़ा फर्क है। उसने किसे डांटा, यहां पर था उसे किसने डांटा, यहां पर उसने किसे डांटा। अब अगर मैं आपसे पूछूं बताइए सब्जेक्ट क्या है, तो आप कहेंगे डांटने का काम किसने किया, काम को करने वाला तो वो है, उसने, उसने किसे डांटा, तो किसे, किसे सब्जेक्ट तो हो गया उसने, और किसे के लिए हम डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या यूज करते हैं, हुम। किसे, किससे, किसको, इसके लिए हुम करते हैं। हुम did he scold. अब ही यहां पर ये वाला फॉर्मेशन इसीलिए तो लिया क्योंकि सब्जेक्ट तो बताया गया है। Whom did he scold? अगर ये कोई लड़की है जिसने किसी को डांटा, तो कोई लड़की है जैसे उसने किसी को डांट दिया, तो मैं पूछ रहा हूं उसने किसे डांटा, तो अगर कोई लड़की है तो ही की जगह क्या आ जाएगा? She. Whom did she scold? मैंने रोहन से पांच सौ रुपए उधार लिए। उधार लेना, उधार लेने को क्या कहते हैं? उधार लेना भी एक वर्ब है, एक क्रिया है, इसे कहते हैं बोरो, ठीक है। और यहां पर मैंने रोहन को पांच सौ रुपए उधार दिए, उधार देने को कहते हैं लैंड करना, एल ई एन डी। तो ये हमें समझना है। अच्छा, किसने किया ये काम? उधार लेने का काम किसने किया? मैंने रोहन से पांच सौ रुपए उधार लिए, उधार लेने का काम तो मैंने किया, तो सब्जेक्ट हूं मैं, आई। अब ये अफर्मेटिव है, आई बोरो की second form borrowed five hundred rupees from Rohan, Rohan से, तो रोहन से पांच सौ रुपए, ये पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट है, मैंने सब्जेक्ट है, उधार लेना वर्ब है। I borrowed five hundred rupees from Rohan, simple. लेकिन इस सेंटेंस को बनाने का एक और इंटरेस्टिंग तरीका हो सकता है। अगर मैं इसे ऐसे बना लूं, मैं ये मान लूं कि उधार लेने को तो बोरो कहते हैं, ठीक है, ये पूरी एक वर्ब है, लेकिन मैं केवल लेने के लिए वर्ब का यूज कर लूं, लेने को हम कहते हैं टेक, ठीक है। तो अगर मैं कहूं कि ये सब्जेक्ट है, मैंने, आई, मैंने लिया, पहले मैं इसको बना लेता हूं, आई, मैंने लिया, आई टुक, टेक की सेकंड फॉर्म टुक, लेने को टेक कहते हैं। आई टुक, क्या लिया? मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज लिए। किससे लिए? रोहन से लिए। अब किस फॉर्म में लिए, किस फॉर्म में लिए? उधार के फॉर्म में लिए, उधार के रूप में लिए, एज अ लोन। तो इसीलिए जब इस सेंटेंस को कोई व्यक्ति बनाएगा, इन दोनों तरीके से लिख सकता है, बोल सकता है, I borrowed five hundred rupees from Rohan, या फिर I took five hundred rupees from Rohan as a loan. इसी तरह से मैंने रोहन को पांच सौ रुपए उधार दिए, सब्जेक्ट हूं मैं, उधार देने का काम मैंने किया, आई लैंड की second form lent, I lent five hundred rupees Rohan को, टू रोहन। और अगर इसी सेंटेंस को मैं फिर ऐसे बनाना चाहूं, देने के लिए मैं गिव का यूज कर लूं, मैंने दिए, I gave, I gave, क्या दिए? पांच सौ रुपए, फाइव हंड्रेड रुपीज। किसे दिए? रोहन को दिए, टू रोहन। कैसे दिए, किस रूप में दिए? उधार के रूप में दिए।
as a loan. तो उधार के लिए एज अ लोन कहा जाता है। तो देखिए दोनों तरीके से बना सकते हैं, I lend five hundred rupees to Rohan या I gave five hundred rupees to Rohan as a loan. Sentence है, ये मैंने किया। अब देखिए यहां पर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो हर स्लाइड इंपॉर्टेंट है। ये मैंने किया, इस सेंटेंस को आपको बनाना है। करना, करना एक काम है, करना भी तो एक काम है, इसे कहते हैं डू। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखिए करना एक काम है, इसे कहते हैं डू। किसने किया? मैंने किया, तो सब्जेक्ट हूं मैं, ठीक है। अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक है, मैंने किया। देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट हूं मैं, आई, उसके बाद वर्ब, क्रिया क्या है? करना, करने को डू कहते हैं। तो डू, डिड, डज, ये जो होती हैं ये ऑक्सिलरी वर्ब भी हैं, लेकिन ये मेन वर्ब भी होती हैं सेंटेंस की, क्योंकि ये काम करना, करने को डू कहते हैं। आई, और अब वर्ब की सेकंड फॉर्म लगानी है। डू की सेकंड फॉर्म क्या होती है? डिड। आई डिड, मैंने किया, आई डिड ये, ये यानी दिस या इट। आप दिस कह लीजिए, चाहे आप इट कह लीजिए, बात एक ही है। तो देखिए आई डिड दिस या आई डिड इट, ये मैंने किया। अब कई स्टूडेंट्स ये सोचते हैं सर यहां डिड कैसे आ गया, डिड तो अफर्मेटिव में आता ही नहीं है। वो डिड इसलिए आ गया क्योंकि यहां पर जिस काम की बात हो रही है वो है सिर्फ करना, और करना का मतलब होता है डू। बिल्कुल ऐसे ही जैसे मान लीजिए present indefinite tense में मैं एक सेंटेंस लिख लूं, मैं ये करता हूं। देखिए इसे मैं लिख लेता हूं। अब आप जानते हैं present indefinite tense के अफर्मेटिव सेंटेंस को बनाने का तरीका होता है, पहले लिखा आई, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया की फर्स्ट फॉर्म। क्रिया की फर्स्ट फॉर्म क्या है? करना। करने को डू कहते हैं, जैसे मैंने यहां बताया, करने को डू कहते हैं। वो तो जब पास्ट इनडेफिनेट में कहा तो आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, किया। यहां पर आता है, जाता है, खेलता है, नाचता है, गाता है, करता है, तो करने को डू कहते हैं, तो डू लिखा। उसके बाद एस या ई एस का यूज होता है अगर सब्जेक्ट हो थर्ड पर्सन सिंगुलर। अब आई तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नहीं है, इसलिए आई डू, बस इतना ठीक है, मैं करता हूं, आई डू. ये, ये के लिए मैं कह सकता हूं दिस या इट भी कह सकता हूं, आई डू दिस. लेकिन अगर ये होता वो ये करता है, वो, वो मतलब एक लड़का है कोई, वो ये करता है, तब Present Indefinite Tense के रूल के हिसाब से क्या होता? ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाओ, डू, उसके बाद एस या ई एस का यूज करो तब जबकि सब्जेक्ट हो थर्ड पर्सन सिंगुलर, और वाकई में यहां पर तो सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है। ही और डू के बाद फिर क्या लग जाएगा? ई एस, क्योंकि आप जानते हैं जिन वर्ब्स के एंड में ओ होता है उनके साथ तो ई एस लगता है। ही डज इट या दिस, ही डज दिस। अब अगर कोई पूछे कि सर देखिए Present Indefinite Tense के जो सेंटेंस हैं इनमें आपने डज का यूज कर लिया या डू का यूज कर लिया अफर्मेटिव सेंटेंस में, जबकि डू या डज का यूज तो नेगेटिव में होता है। वो इसलिए क्योंकि यहां पर सब्जेक्ट की जो मेन वर्ब है वो डू है, इसलिए यहां पर डू आया, और यहां पर डज आया क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के केस में एस ई एस का यूज होता है। तो ये थोड़ा सा एक आइडिया दे रहा था आपको। अब देखिए ये सेंटेंस, ये मैंने नहीं किया, ये था ये मैंने किया, आई डिड दिस, ये मैंने नहीं किया, ये हो गया नेगेटिव सेंटेंस क्योंकि यहाँ पर नहीं आ रहा है। आई, मैंने, आई डिड नॉट, अब ये वर्ब क्रिया क्या है? करना, करने को तो डू कहते हैं, तो यहां पर क्या आ जाएगा? Do. I did not do, और उसके बाद ये, ये के लिए दिस या इट में से कोई, I did not do this या I did not do it. ठीक है, ये किसने किया? अब मैं पूछ रहा हूं ये किसने किया? जिसने किया वही तो सब्जेक्ट है। ये राहुल ने किया तो राहुल सब्जेक्ट है, ये सलीम ने किया तो सलीम सब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है। ये किसने किया? हु, कौन है वो जिसने किया? हु। अब उसके बाद करने को डू, डू की second form did, who did this या हु डिड इट। ये काम किस किस ने नहीं किया? अब ये क्वेश्चन है, किया डू है, किस किस ने नहीं किया? जिस जिसने नहीं किया वही तो सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है कि कौन कौन है वो जिन्होंने ये काम नहीं किया। हु ऑल, किस किस ने, यानी कि कौन कौन है वो। ये काम किस किस ने, यहां पर ने भी आएगा ना, किस किस ने नहीं किया। Who all did not do, अब ऑब्जेक्ट क्या है? ये काम। तो ये काम के लिए मैं कह दूंगा दिस वर्क। अगर काम ना होता तो मैं सिंपली ये के लिए क्या कहता? दिस या it. Who all did not do this work. अब यहां पर आपने देखा कि जब आया ये काम तो मैंने कहा दिस वर्क, मैं ये नहीं कह सकता हूं इट वर्क, क्योंकि ये काम, ये लड़का, ये लड़की, ये बच्चा, ये पेन, ये खिलौना, जब ये कहते हैं तो दिस कहते हैं, क्योंकि ये खिलौना, खिलौने से पहले आ रहा है ये, तो दिस कहेंगे। हाँ, अगर अकेला आया ये ये अकेला, केवल इसके साथ कुछ नहीं बताया कि ये खिलौना, ये पेन, पेन खिलौना, ऐसा नहीं बताया। ऐसे में तो दिस या इट दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि Past Indefinite Tense, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट tense है, आपको सेंटेंस बनाना क्लियर हुआ। अब हम इस पहचान पे चलते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ताते ती के साथ थाथे थी। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है और 99% स्टूडेंट्स इस बात को नहीं जानते हैं। मैं आपको बता देता हूं, आज आप बिल्कुल क्लियरली इस चीज को समझेंगे कि जब भी किसी सेंटेंस में क्रिया के साथ ता ते ती और उसके बाद थाते थी आता है, जैसे वो जाता था, खेलता था, नाचता था, गाता था, मुझसे मिलता था, बैठता था, ऐसे में होता क्या है, देखिए जो क्रिया है उस सेंटेंस की, जो सेंटेंस की वर्ब है, वो या तो एक एक्शन वर्ब हो सकती है। एक्शन वर्ब का मतलब है जहां पर कि आपके हाथ पैर हिल रहे हों, मूवमेंट हो रही हो, एक्शन हो रहा हो। जैसे कि अगर मैं कहूं मैं खेलता था, तो खेलते वक्त पैर हिलते हैं या हाथ हिलते हैं, बॉडी हिलती है ना। डांस करता था तो बॉडी हिलती है। कुक करता था, कुक मतलब पकाता था, मैं खाना पकाता था तो पकाना यानी कुक, कुक करते हुए भी आपकी बॉडी मूवमेंट होती है। लेकिन एक दूसरी वर्ब्स होती हैं जो कि होती है नॉन एक्शन वर्ब्स, जिनमें एक्शन नहीं होता। जैसे कि जब आप सोचते हैं तो हो सकता है आप शांति से बैठे हैं, आप सोच रहे हैं, लेकिन आपके हाथ पैर तो नहीं हिल रहे। पसंद करना, लाइक, जैसे मैं कहूं मैं उस लड़के को पसंद करता हूं, तो पसंद करना मतलब क्या मैं कुछ काम कर रहा हूं, क्या मैं खेल रहा हूं, डांस कर रहा हूं, कुछ पका रहा हूं, कुछ बता रहा हूं, उस तरह का एक्शन नहीं हो रहा है, आपके दिमाग में ही काम चल रहा है। आप कुछ चाहते हैं, जैसे मैं जाना चाहता था, तो चाहता था, चाहना, ये जो चाहना जो वर्ब है इसमें कोई एक्शन नहीं है। हाँ, अगर मैं ये कहूं कि मैं, अ, जैसे मैंने कहा कि मैं जाना चाहता था, अगर मैं कहूं कि मैं जाता था, तो जाना, जाते वक्त आप चल के जा रहे हैं, वहां पर एक्शन है। मैं विश्वास करता था, विश्वास करना किसी चीज पे, ये आपके दिल की बात है, मन की बात है, लेकिन आप कोई काम नहीं कर रहे हैं उसमें। तो दो तरह, दो कैटेगरी में आ गया ये। अगर तो क्रिया एक्शन वर्ब है तो क्या होगा, अगर क्रिया एक्शन वर्ब नहीं है तो क्या होगा। जब क्रिया एक्शन वर्ब नहीं होती है, ऐसे में सेंटेंस को मोस्टली, मोस्टली ज्यादातर Past Indefinite Tense के हिसाब से ही बनाया जाता है। ठीक है, एक एक करके देखेंगे। जैसे मैं रवि को पसंद करता था, पसंद करने की बात हो गई, ताती आ गया, थाती थी आ गया, ठीक है, पास्ट का इंडेफिनिट Tense की तरह से बनाया जाएगा। मैं रवि को पसंद करता था, अफर्मेटिव सेंटेंस है आई आई पसंद करने को क्या कहते हैं? लाइक लाइक की second form liked I liked किसे पसंद करता था? रवि को। आई लाइक्ड रवि। ये बात हो गई क्लियर कि मैंने इसे Past Indefinite Tense की तरह बना लिया। हम इस चीज पर विश्वास करते थे, ताते थी आ गया, थाते थी आ गया, ठीक है। Past Indefinite Tense में विश्वास करना ऑब्वियसली एक नॉन एक्शन वर्ब है। ऐसे में हम इस चीज पर विश्वास करते थे, हम के लिए वी, वी बिलीव्ड, विश्वास करने को बिलीव कहते हैं, उसकी second form believed in this thing, we believed इस चीज पर, इन दिस थिंग। अगर आप में से किसी के मन में ये बात आए कि इस चीज पर, पर के लिए तो मुझे ऑन कहना चाहिए, तो यहां पर आप ध्यान रखिए हमेशा बात ऐसे नहीं होती है। देखिए बिलीव एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद हमेशा कौन सा प्रेपोजिशन आता है? इन। बस इतना आप ध्यान रखिए। तो इस चीज पे बोल लो, इस चीज पर बोल लो, हर केस में बिलीव के बाद तो इन ही आएगा। We believed in this thing. तो ये दो सेंटेंसेस आपको क्लियर हैं कि नॉन एक्शन वर्ब के हैं, आपने ऐसे बनाए। अब मैंने क्या कहा, अगर आपका मन करे तो आप इस सेंटेंस को ऐसे भी बना सकते हैं यूज टू के साथ। अभी मैं वुड की बात नहीं कर रहा हूं, वुड की बात थोड़ी देर में करूंगा। पहले आप देखिए यूज टू के साथ कैसे। मैं रवि को पसंद करता था, आई लाइक्ड रवि की जगह पर I use to like Ravi, यानी यूज टू का यूज हो जाता है और यूज टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया की first form L I K E, I use to like Ravi. अब आप सोचेंगे कि सर इसका नेगेटिव तो मैं बना सकता हूं कि मैं रवि को पसंद नहीं करता था, आई लाइक्ड रवि की जगह पे I did not like Ravi. इसका कैसे बनाएंगे वो भी हम देखेंगे थोड़ी देर में, ठीक है, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप चीजों को देखना है। अब इस सेंटेंस को भी अगर मैं यूज टू के साथ बनाना चाहूं तो कैसे बनाऊंगा? We believed in this thing की जगह we use to believe in this thing. चलिए ये हमने देख लिया, दो एग्जाम्पल ले लिए इस कैटेगरी में। अब जरा इनके नेगेटिव भी बना लेते हैं क्योंकि स्टेप बाय स्टेप सबको सीखना है। आपके सामने मैंने दो सेंटेंस लिख दिए हैं। आई लाइक्ड रवि, मैं रवि को पसंद करता था। I use to like Ravi, मैं रवि को पसंद करता था। मैंने दोनों तरीकों से बना दिया सेंटेंस को, ठीक है, और दोनों सेंटेंस का मतलब एक ही है, यानी कि एक ही सेंटेंस को दोनों तरीके से बना सकते हैं। अब जब मैं नेगेटिव बनाऊंगा, मैं रवि को पसंद नहीं करता था, तो मैं कहूंगा I did not like Ravi. अगर मैं कहूं क्या मैं रवि को पसंद करता था, तो डिड आई लाइक रवि। क्या मैं रवि को पसंद नहीं करता था, did I not like Ravi. ऐसे बनाऊंगा ना इसके नेगेटिव इंटरोगेटिव नेगेटिव इंटरोगेटिव, तो एक बार तीनों को लिख देता हूं। तो मैंने इसके नेगेटिव इंटरोगेटिव और नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस को लिख दिया है, ये तो आपको बिल्कुल क्लियर है। अब आ जाते हैं इसके नेगेटिव पे। मैं रवि को पसंद करता था, ये है बात, यहां पर यूज टू का यूज हुआ है, जबकि इस केस में जो टिपिकल तरीका है Past Indefinite Tense का, उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज होता है अफर्मेटिव सेंटेंस में।
इसका जब नेगेटिव बनाते हैं, ये इंटरेस्टिंग है आपके लिए जानना, नेगेटिव बनाते हैं I did not use to, यानी यूज टू का नेगेटिव हो गया did not use to. ये ध्यान रखना है, I did not use to, और यहां पर डी नहीं आएगा, I did not use to like Ravi, simple. तो जनरली जब इंग्लिश कॉन्वर्सेशंस में इंग्लिश नेटिव के मुंह से आप सुनेंगे या कोई इंग्लिश बोल रहा है उसके मुंह से सुनेंगे तो कैसे सुनेंगे? I didn't use to like Ravi, I didn't, didn't या डिडंट, क्योंकि जनरली कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं, क्योंकि इतना लंबा बोलो I did not use to like Ravi, ये जमता नहीं है। तो I didn't use to like Ravi या I didn't use to like Ravi. जब इसका इंटेरोगेटिव बनाते हैं, क्या मैं रवि को पसंद करता था, क्या मैं रवि को पसंद करता था, ऐसे में डिड को उठा के शुरुआत में did I use to like Ravi, did I use to like Ravi. ये सेंटेंस और ये सेंटेंस देखिए इक्वल है, ये वाला सेंटेंस और ये सेंटेंस इक्वल है, ये सेंटेंस दोनों एक ही मतलब है दोनों का। Did I use to like Ravi. और अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव बना दूं, जैसे ये है did I not like Ravi, तो आप जानते हैं सब्जेक्ट के बाद हमेशा नॉट आता है, सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, उसी तरह से यहां पर भी सब्जेक्ट के बाद नॉट आ जाएगा। Did I not use to like Ravi. लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि जब भी सेंटेंस में वर्ब नॉन एक्शन होगी, इस तरह की कोई वर्ब होगी, ऐसे में अधिकतर केसेस में Past Indefinite Tense का ही यूज करते हैं। बहुत ही रेयर होता है कि इस सेंटेंस को मैं ऐसे बनाने के बजाय ऐसे बना लूं, चाहे लिखने में हो चाहे बोलने में। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैं उसके साथ खेलता था, तातीति आ गया, थातीति आ गया, ठीक है, Past Indefinite Tense. खेलना, खेलना यहां पर क्रिया है और खेलना चूंकि एक एक्शन वर्ब है, ऐसे केस में इसे आप पास्ट इंडेफिनिट फॉर्मेशन की तरह नहीं बनाएंगे। आप कैसे बनाएंगे? यूज टू के साथ में। कैसे? मैं खेलता था, आई यूज टू प्ले, उसके साथ विद हिम। अब इस सेंटेंस में हम अक्सर उससे बात करते थे, तातीति के साथ थातीति आ गया, Past Indefinite Tense, लेकिन बात करना, बात करना तो एक एक्शन वर्ब है, और बात करना एक्शन वर्ब क्यों है? क्योंकि इसमें आपका मुंह हिलता है, ठीक है, आपकी बॉडी मूवमेंट हो रही है। ऐसे में आप सिर्फ यूज टू का यूज करेंगे। कैसे? हम वी यूज टू टॉक, बात करने को टॉक कहते हैं ना, we use to talk to him, और अक्सर के लिए हम एक वर्ड यूज कर लेते हैं ऑफन। तो कैसे इस सेंटेंस को बना लेते हैं? देखिए ये मैटर डिफरेंट है क्योंकि ये एक एडवर्ब है और एडवर्ब कैसे यूज किया जाता है। We use to ऑफन टॉक टू हिम, तो टॉक टू हिम इसके यहां पर होता क्या है, जब एडवर्ब का यूज किया जाता है अक्सर के लिए ऑफन का, ऑफन या ऑफ्टन दोनों तरीके से उसे बोलते हैं, तो जो भी सेंटेंस की मेन वर्ब है उससे तुरंत पहले यहां पर इस एडवर्ब का यूज कर लिया जाता है। अगर आज इस, जब आप tense सीख रहे हैं, अगर ये चीज आप नहीं भी समझ पाए तो वो मैटर नहीं है, मैटर ये है समझाना कि यहां पर चूंकि ये एक्शन वर्ब है तो हमें यूज करना है यूज टू। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जैसे यहां पर यूज टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई, ठीक है। वो तो अक्सर बोल दिया, अगर ना होता अक्सर सेंटेंस में, हम उससे बात करते थे, we use to talk to him. तो आप ये समझ गए कि एक्शन वर्ब के साथ में आपको क्या यूज करना है, यूज टू। अब यहां पर एक छोटी सी चीज और समझ लीजिए, एक छोटी सी चीज, जब एक्शन वर्ब आती है और हम कहते हैं कि हमें यूज टू का ही यूज करना चाहिए, यही यूज करना है हमें, वो फॉर्मेशन नहीं। लेकिन अगर एक्शन वर्ब आ रही है और ताते थी थाते थी आ गया, लेकिन अगर बीते कल में किसी पर्टिकुलर समय की बात हो गई, ऐसे में सेंटेंस को यूज टू के साथ तो बना ही सकते हैं, खैर इसके अलावा ऐसे भी बना सकते हैं। अब आप कहेंगे सर ये आप क्या कह रहे हैं, तो देखो मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि मान लीजिए इस सेंटेंस को ऐसा कहने के बजाय मैं कहता मैं 2007 में उसके साथ खेलता था, इसे लिख लेता हूं। तो यहां पर मैंने एक बीते कल में ना एक समय की बात कर ली कि उस समय में ऐसा होता था, ठीक है। और जो ताते थी थाते थी आ रहा है Past Indefinite Tense से खेलना एक्शन वर्ब है, ठीक है। मैं जानता हूं कि इस सेंटेंस को आइडियली तो मुझे यूज टू के साथ बनाना चाहिए। कैसे? मैं उसके साथ खेलता था, I use to play with him 2007 में, इन 2007। तो अगर मैं इसके साथ में इन 2007 लगा दूं तो ये सेंटेंस बन जाएगा। लेकिन जब बीते कल में किसी समय में किसी घटना की बात होती है कि ऐसा मैं करता था और वो एक्शन है, ऐसे में तब आप इसे Past Indefinite Tense की तरह बना सकते हैं। लेकिन Past Indefinite Tense की तरह तभी बनाएंगे जब बीते समय का किसी समय का जिक्र होगा कि उस समय में मैं ऐसा करता था, ठीक है। ये प्रैक्टिस से आएगा, लेकिन आज आप इसे समझ रहे हैं। तो इस सेंटेंस को एक तरीका तो ये मैंने बता दिया, लेकिन उसके अलावा इस सेंटेंस को Past Indefinite Tense की तरह कैसे बना सकते हैं? मैं आई खेलता था, खेलने को प्ले, प्ले की second form played, I played with him, मैं उसके साथ खेलता था इन 2007। तो देखिए इसको लिख देता हूं। अच्छा, ठीक इसी तरह से अगर मैं कहूं हम उन दिनों उससे बात करते थे, उन दिनों कह दूं तो देखिए वो दिन जो है वो मैंने एक पास्ट के एक समय का रेफरेंस दे दिया कि उन दिनों ऐसा होता था, 2007 में या उन दिनों या उस साल में ऐसा होता था कि हम बात करते थे। तो हम उससे बात करते थे कि तो हमें बनाना है we used to talk to him. लेकिन अगर आ गया कि हम उन दिनों उससे बात करते थे, तो ऐसे में हम इस सेंटेंस को इस तरह से ही बना सकते हैं, वी टॉक्ड, बात करने को टॉक, टॉक की second form talk, we talked, we talked, हम बात करते थे उससे ना, we talked to him those days, हम उन दिनों उससे बात करते थे, we talk to him those days. इसे लिख देता हूं ताकि आप अपने होमवर्क में इसे नोट कर सकें। अब जरा मैं ना कुछ एग्जाम्पल भी लेता हूं और फिर वुड का भी यूज आपको बता देता हूं। यहां पर आपके सामने तीन सेंटेंस हैं, ठीक है। मैं एक काम करता हूं, मैंने सेंटेंसेस को जिस सीक्वेंस में लिखा है थोड़ा सा अगर मैं इसे पहले लिखता तो ज्यादा बेहतर रहता, क्योंकि कुछ जो पिछली स्लाइड में हमने देखा उससे रिलेट कर लेते हैं। हम हर संडे को मिलते थे, पहले इस सेंटेंस को देखते हैं। तातीती थातीती आया दिमाग में तुरंत आ गया, Past Indefinite Tense है। मिलने की बात हो रही है, मिलना तो एक एक्शन वर्ब है, यूज टू का यूज किया जाएगा। हम मिलते थे, वी यूज टू मीट, हर संडे को, every Sunday, we use to meet every Sunday. इस तरह से लिखना बेहतर विकल्प है। जैसा कि मैंने बताया एक्शन वर्ब आते ही आप यूज टू का यूज कर लीजिए, ठीक है। लेकिन मैंने आपसे फिर एक बात और कही कि जब हम बीते समय में किसी समय का रेफरेंस देते हैं, जैसे हर संडे को हम मिलते थे, तो हर संडे को, संडे संडे जो होते थे उनमें हम मिलते थे, तो 2007 में मिलते थे, संडेज को मिलते थे, या फिर मंडे को मिलते थे हम। जब ऐसा कहते हैं तो ऐसे में आप इस सेंटेंस को Past Indefinite Tense के टिपिकल रूल्स के हिसाब से भी बना सकते हैं। ये बात मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताई। तो हम मिलते थे, अफर्मेटिव सेंटेंस, वी मिलते थे, मिलना मीट, मीट की second form met, we met, हम मिलते थे हर संडे को, यानी every Sunday, we met every Sunday, यानी कि इस सेंटेंस को ऐसे बनाया जा सकता है। अगर थोड़ा सा और ऐड कर दूं कि हम उन दिनों हर संडे को मिलते थे, उन दिनों, तो we use to meet every Sunday those days, या, या फिर we met every Sunday those days, है ना। इस तरह से मैं जोड़ सकता हूं, सेंटेंस तो बनता जाता है, ठीक है। तो ये बात तो आपको क्लियर हो गई, एक्शन नॉन एक्शन वर्ब का जो डिफरेंस है वो क्लियर हो गया। नॉन एक्शन वर्ब के केस में मोस्टली Past Indefinite Tense के टिपिकल फॉर्मेशन का यूज, लेकिन कुछ केसेस में अगर आप चाहें तो आप यूज टू का यूज भी कर सकते हैं।
एक्शन वर्ब के केसेस में मोस्टली यूज टू का यूज, और फिर अगर किसी पास्ट में किसी समय का रेफरेंस दे दें तो आप Past Indefinite Tense के टिपिकल रूल के हिसाब से बना सकते हैं। जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो ये बात ज्यादा क्लियर होगी। अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट है तो आप कॉन्सेप्ट को पहले समझ लीजिए। अब आ जाइए इस सेंटेंस पे। यहां पर लिखा है वो चावल बनाता था, ताते थी थाते थी, वो चावल बनाता था, और एंड मैं रोटी बनाता था, ताते थी थाते थी। अब यहां पर एक तरह से दो सेंटेंसेस हैं इंडिपेंडेंट और बीच में एक कंजंक्शन है और, ठीक है। आप ये देख रहे हैं दो एक्शंस की बात हो रही है। एक एक्शन है बनाना यहां पर कि मैं बनाता था, फिर दूसरा एक्शन है मैं बनाता था। यूज टू के बाद ये वुड जो मैंने लिखा है, ये मैंने क्यों लिखा है पता है? जब भी आप पहला सेंटेंस बनाएं यूज टू के साथ में, तो जो उसके बाद के जितने भी सेंटेंस आए जिनमें ताते थी थाते थी अगर रिपीट हो रहा है, क्योंकि अक्सर ऐसा ही होता है जब हम किसी को कोई बात बताते हैं, मैं ये करता था, फिर हम ये करते थे, फिर हम वहां जाते थे, फिर हम ये करते थे, हम खेलते थे, मिलते थे, सोते थे, फिर साथ में बैठ के खाना खाते थे, फिर ये करते थे, तो हर बार ताते थी थाते थी ताते थी थाते थी ताते थी थाते थी। ऐसे में जो पहला सेंटेंस है उसको तो यूज टू के साथ बनाना है, लेकिन उसके बाद जितने भी सेंटेंस आए ताते थी थाते थी के, उनको बनाइए वुड के साथ। यही प्रैक्टिकल इंग्लिश है, ऐसे ही बोलते हैं, ऐसे ही लिखते हैं। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाना है? वो चावल बनाता था, he used to cook, he used to cook rice, सही हो गया, he used to cook rice and, अब एक सेंटेंस और ऐड कर दिया, एंड मैं रोटी बनाता था, आई। वैसे तो अगर ये अलग होता ये सेंटेंस, केवल यही सेंटेंस होता पहला और हमेशा के लिए, मतलब एक ही सेंटेंस होता, मैं रोटी बनाता था, तो मैं कहता आई यूज टू कुक चपातीस। लेकिन चूंकि उससे पहले यूज टू का फॉर्मेशन एक सेंटेंस में ऑलरेडी आ गया है, तो उसके बाद के सेंटेंसेस में आप वुड का यूज कर लेते हैं। आई वुड कुक, और वुड के बाद हमेशा ही आप जानते हैं वुड के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं वर्ब की। I would cook chapatis, simple. तो अब आप समझे, पहले सेंटेंस में यूज टू, उसके बाद फिर वुड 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 ऐसे चलेगा। जैसे हम वहां मिलते थे, एक्शन वर्ब है, आपको पता लग गया यूज टू का यूज करना है। हम वहां मिलते थे, we use to meet there. फिर हम स्कूल जाते थे, देन फिर हम स्कूल जाते थे, वी, अब यूज टू का यूज नहीं करना है, क्या करेंगे, would, we would go to school. फिर हम खेलते थे, देन वी वुड प्ले।
उम्मीद है आप इस बात को समझ पाए कि बाद में आप वुड वुड कहते रहेंगे। शुरुआती सेंटेंस को आप यूज टू के साथ बनाएंगे। कब? जब सेंटेंस में होगी एक्शन वर्ब, और मैं बात कर रहा हूं किस पहचान की, ताते ती के साथ थाते थी। Past Indefinite Tense हो गया। अब आगे जो पास्ट कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, परफेक्ट कंटिन्यूअस है, बिल्कुल प्रेजेंट की तरह है, तो फटाफट से कवर करते हैं क्योंकि मूव करना है फ्यूचर में। वहां पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन विल और वुड का आएगा, वो हम देखेंगे। तो मूव करते हैं Past Continuous Tense पे। Past Continuous Tense की पहचान क्या है? रहा था, रही थी, रहे थे। वो जा रहा था, खेल रहा था, मिल रहा था, बातें कर रहा था, यही सब होता है। वो एक संतरे को छील रही थी। वो क्या छील रही थी? मैं किसे बता रहा था? हम ऑफिस से निकल रहे थे, हम ऑफिस के लिए निकल रहे थे। तो रहा था, रही थी, रहे थे। अभी आपको लगेगा सेंटेंस तो बहुत ईजी है, कुछ नया सीखने को मिलेगा, देखिए। लेकिन उससे पहले आप ये समझ जाइए, affirmative, negative, interrogative, negative, interrogative sentences के रूल आपके सामने लिखे हैं। रिपीट करने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि हर tense में कुछ ना कुछ रूल्स हैं, वो आप देख रहे हैं, लगभग एक जैसे हैं। फर्क सिर्फ किस चीज का है? Auxiliary verbs. Past Continuous Tense में ऑक्सिलरी वर्ब होती है वॉज या वर। अब क्या आप बता सकते हैं कि वॉज का यूज किसके साथ होता है, वर का यूज किसके साथ होता है? तो इस tense में ध्यान रखिए, सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर है, चाहे वो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर हो आई, चाहे वो थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वहां पर यूज होगा वॉज, और अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो वहां पर यूज होगा वर। ये प्लूरल, जितने भी प्लूरल हैं, वी के साथ भी वर, यू के साथ भी वर, जितने भी प्लूरल हैं उनके साथ में वर। अब मुझे सेंटेंस को बनाना है, वो एक संतरे को छील रही थी। छीलने को क्या कहते हैं? छीलने को कहते हैं peel, P double E L, peel. कौन छील रही थी? वो छील रही थी। तो कोई लड़की की बात हो रही है, तो कोई लड़की है, शी, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसके साथ, इस सब्जेक्ट के साथ वॉज लगेगा, अफर्मेटिव सेंटेंस है, she was, छीलने को पील, पीलिंग, पीलिंग आईएनजी लगा देंगे, she was peeling एक संतरा, एन ऑरेंज। अच्छा, एक बात मैं आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूं कि छीलने को पील भी कहते हैं और पील ऑफ भी कहते हैं, यानी कि हम पीलिंग के बाद ऑफ भी लगा सकते हैं। She was peeling off an orange. ठीक है, अगर सोचिए ये सेंटेंस नेगेटिव हो कि वो संतरे को छील नहीं रही थी, she was not peeling an orange. क्या वो संतरा छील रही थी? क्या वो इंटरोगेटिव हो गया, was she, was she peeling an orange? क्या वो संतरा नहीं छील रही थी? नेगेटिव भी हो गया, was she not peeling, subject के बाद not, was she not peeling an orange. ठीक है, ये तो हमें क्लियर हो चुका है।
अब ये सेंटेंस है, वो क्या छील रही थी? अब इस सेंटेंस का आंसर आप यस या नो में तो दे नहीं सकते। अगर मैं आपसे पूछूं वो क्या छील रही थी और आप कहते हैं यस या आप कहते हैं नो, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। आपको बताना पड़ेगा कि वो क्या छील रही थी। तो यहां पर क्या के लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज होगा और वो क्या है? What. What was she peeling, what was she peeling, question mark. मैं किसे बता रहा था? यहां पर क्रिया है बताना, बताने को टेल कहते हैं। किसे बता रहा था? इंटरोगेटिव सेंटेंस है। किसे के लिए हम कहते हैं whom. Whom was I, whom was I, क्योंकि सब्जेक्ट है आई, आई के साथ क्या लगता है? आई के साथ वॉज। हुम वॉज आई, बताने को टेल, टेल के साथ I N G, telling. Whom was I telling. हम ऑफिस से निकल रहे थे। अब ये दो सेंटेंसेस इंटरेस्टिंग हैं। देखो, हम निकल रहे थे, निकलने को क्या कहते हैं? निकलने को कहते हैं लीव, L E A V E. कौन निकल रहे थे? हम निकल रहे थे। वी, वी के साथ तो लगता है वर, वी, वी के साथ वर, वी वर, निकलने को leave, leaving, we were leaving. अब उसके बाद कहां से निकल रहे थे? ऑफिस से। तो जनरली हम सब क्या कर सकते हैं गलती, ऑफिस से के लिए हम कह देंगे फ्रॉम द ऑफिस, पर ये गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि जब भी हम कहीं से निकलते हैं ना, ऐसे में लीव के बाद कोई भी प्रेपोजिशन नहीं आता। ये बहुत इंटरेस्टिंग है। We were leaving the office ऐसे बोला जाता है। जैसे हम अमेरिका से निकल रहे थे, वी वर लीविंग अमेरिका। हम उस जगह से निकल रहे, रहे थे, we were leaving that place. तो फ्रॉम यहां पर नहीं आएगा। अब इस सेंटेंस में हम ऑफिस के लिए निकल रहे थे, हम निकल रहे थे के लिए तो वही वी वर लिविंग, इसे लिख देते हैं पहले। अब कहां के लिए निकल रहे थे, यानी हम कहां जा रहे थे? हम ऑफिस के लिए निकल रहे थे, मतलब हम ऑफिस जा रहे थे ना, तो we were leaving for the office. ऐसे में तो आप फॉर का यूज करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ऑफिस के लिए मतलब फॉर द ऑफिस। अब यहां पर आपके सामने तीन सेंटेंस हैं। कौन कौन हंस रहे थे? रहा था, रही थी, रहे थे आ गया, ठीक है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, पता लग गया, मैं मान लेता हूं, ठीक है, इंटरोगेटिव है, ओके। लेकिन अब सवाल ये है कि सब्जेक्ट कौन है, ये बात देखना जरूरी है, क्योंकि सब्जेक्ट का पता होगा तभी तो इस इंटरोगेटिव रूल के हिसाब से बनाएंगे। कौन कौन हंस रहे थे, यहां तो जो हंस रहे थे उन्हीं के बारे में पूछा जा रहा है, यानी कि W H family member subject के बारे में ही पूछ रहा है, तो ऐसे में बनेगा। तो कौन कौन को क्या कहते हैं डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर में? हु ऑल, हु ऑल, और वो एक से ज्यादा की बात हो रही है तो वर, हु ऑल वर। हंस रहे थे, हंसने को लाफ कहते हैं, लाफ के साथ I N G, who all were laughing.
अगर मैं यहां पर थोड़ा सा जोड़ दूं, मुझ पर कौन-कौन हंस रहे थे, हु ऑल वर लाफिंग, मुझ पर, एट मी, लाफ के बाद एट लगता है, एट मी। और फिर मैं कुछ और ऐड कर दूं, क्लास में मुझ पर कौन-कौन हंस रहे थे, क्लास में ऐड कर दिया, who all were laughing at me in the class. तो एक बार स्ट्रक्चर पता हो तो सेंटेंस फिर कितना भी आप जोड़ता जाएं आप उसे बनाने में सक्षम हो सकते हैं। तुम उसे क्यों दोष दे रहे थे, क्यों आ गया इंटरोगेटिव सेंटेंस है, रहा था, रही थी, रहे थे। दोष देना, यहां पर क्रिया है दोष देना, दोष देने को कहते हैं ब्लेम करना। कौन दोष दे रहा था, तुम दे रहे थे, यानी कि यू। यू प्लूरल है, प्लूरल के साथ में लगता है वर। सेंटेंस इंटरोगेटिव है, कैसे बनेगा, क्यों दोष दे रहे थे, why were you, why were you, दोष देने को ब्लेम, ब्लेम के साथ आईएनजी, ब्लेमिंग, किसे, उसे, him, why were you blaming him. किस बहन वहां आ रही थी, किस नहीं, किसकी बहन वहां आ रही थी, सेंटेंस गलत हो गया। किसकी बहन वहां आ रही थी, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, आना यहां पर वर्ब है, क्रिया है, रहा था, रही थी, रहे थे, Past Continuous Tense. किसकी बहन वहां आ रही थी, जिसकी बहन आ रही थी वही तो सब्जेक्ट है। अगर मैं कहता राहुल की बहन आ रही थी, तो आने का काम कौन कर रहा होता, राहुल की बहन। तो किसकी बहन कर रही है उस काम को, किसकी बहन कर रही थी आने का काम। तो यहां पर सीधा सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर की मदद से। तो इस फॉर्मेशन के हिसाब से हम चलेंगे। किसकी बहन को कहेंगे, whose sister, whose sister was, आने को कम, कम के साथ आईएनजी, कमिंग, कहां, वहां, there, whose sister was coming there. तो ये tense तो बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल वैसे ही जैसे प्रेजेंट का ContinuousTense है। आगे मूव करते हैं पास्ट परफेक्ट पे। पास्ट परफेक्ट को समझने के लिए आपके सामने कुछ सेंटेंसेस हैं, पहले एक नजर इस पे मारिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये। देखिए, हमने फिल्म देखी है, यानी हम फिल्म देख चुके हैं। आया है, गया है, उठा है, बैठा है, रोया है, सोया है, देखा है, देखी है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, किस tense में आता है? प्रेजेंट के परफेक्ट tense में। प्रेजेंट परफेक्ट का ये सेंटेंस है। लेकिन अगर इस सेंटेंस से है को हटा दूं, हमने फिल्म देखी बस, तो ये बन गया पास्ट का इंडेफिनिट।
आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, नाचा गाया, खेला कूदा, देखा देखी, है ना, पास्ट का इंडेफिनिट। और अगर है की जगह मैं था लगा दूं, था थे थी, हमने फिल्म देखी थी, यानी हम फिल्म देख चुके थे। ऐसे में जैसे ही मैंने थी लगाया या था लगाया, ये बन गया पास्ट का परफेक्ट। इसी तरह से आप यहां पर भी देखेंगे, मैं दिल्ली गया हूं यानी मैं दिल्ली जा चुका हूं, तो चुका है, चुकी है, चुके हैं, गया है, आया है, प्रेजेंट परफेक्ट। और जब मैंने है, है, हूं, हूं को हटा दिया, मैं दिल्ली गया, ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट। था, थे, थी लगा दिया, मैं दिल्ली गया था, तो ये हो गया पास्ट परफेक्ट। ये रवि ने चिपकाया है, आया है, गया है, चिपकाया है, बिठाया है, बैठा है, ये सभी पास्ट, प्रेजेंट परफेक्ट। और ये रवि ने चिपकाया तो पास्ट इंडेफिनिट, और ये रवि ने चिपकाया था, था थे थी लग गया तो पास्ट का परफेक्ट। तो Past Perfect Tense की पहचान क्या है? चुका था, चुकी थी, चुके थे, लिया था, दिया था, ली थी, दी थी, खाया था, बैठा था, बिठाया था, खिलाया था। और ली थी, दी थी, की थी, उसने किताब ली थी, उसने मुझे ये किताब दी थी, उसने गलती की थी, ये सभी हैं Past Perfect Tense में। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कोई भी सेंटेंस, देखिए इन तीनों tense में कितनी सिमिलैरिटी है, इसका एक आइडिया आपको होता है तो सेंटेंसेस को बनाने में आपको बहुत मदद मिलती है, ठीक है। और Past Perfect Tense में आप जानते हैं केवल ऑक्सिलरी वर्ब हैड का यूज होता है। अगर आपको नहीं पता है तो नोट कर लीजिए, हैड का यूज होता है, चाहे सब्जेक्ट कोई भी हो। तो कोई भी सब्जेक्ट हो, क्या यूज करना है आपको इस tense में? हैड। और इस tense के सेंटेंसेस कैसे होते हैं? इस तरह के, ठीक है। तो अब हम कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। उसने मुझे जकड़ लिया था, जकड़ लिया था, आ गया, लिया था, आया था, बैठा था, खाया था। तो उसने मुझे जकड़ लिया था पास्ट परफेक्ट में किसने जकड़ा था? जकड़ने के काम को किसने किया था? उसने किया था। कोई लड़का है तो ही, लड़की है तो शी। मैं मान लेता हूं कि लड़का है ही, ही और ही के बाद तो हैड लगेगा और ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। ही हैड, और जकड़ने को क्या कहते हैं? अब यहां पर जो क्रिया है वो क्या है? जकड़ना। तो जकड़ने को कहते हैं क्लिंच, उसकी थर्ड फॉर्म का यूज होगा। और किसे जकड़ा था? मुझे जकड़ा था। ही हैड क्लिंच्ड मी। जकड़ना मतलब क्या होता है? टाइट करके पकड़ लेना, ठीक है। तो ही हैड क्लिंच्ड मी। और अगर मान लीजिए इस सेंटेंस में मैं ऐड कर दूं, उसने मुझे अपने हाथों से जकड़ लिया था, he had clinched me with his hands, ठीक है। इस सेंटेंस को अगर नेगेटिव बनाना हो, उसने मुझे नहीं जकड़ा था, तो जक, नहीं जकड़ लिया था ऐसा तो कभी नहीं बोलते ना हम, क्या बोलते हैं? उसने मुझे नहीं जकड़ा था।
Negative, he had not clinched me. क्या उसने मुझे जकड़ा था? क्या से शुरुआत कर दी, ठीक है, हैड से शुरुआत हो जाएगी। हैड ही क्लिंच्ड मी, ठीक है। क्या उसने मुझे नहीं जकड़ा था? नेगेटिव भी इंटरोगेटिव भी। क्या उसने मुझे नहीं जकड़ा था? Had he not clinched me. अब ये सेंटेंस देखिए, मुझे उस दिन किसने जकड़ा था? ये क्वेश्चन मार्क है, इंटरोगेटिव सेंटेंस। मुझे उस दिन किसने जकड़ा था? सोचिए किस तरह का सेंटेंस है। इंटरोगेटिव है ये तो क्लियर है, ठीक है। अब सोचिए कि यहां पर जकड़ने का काम किसने किया था, बताइए। वही तो सब्जेक्ट होगा ना, कौन होगा सब्जेक्ट? आप में से कुछ कंफ्यूज होकर कह सकते हैं मुझे सब्जेक्ट है। नहीं, मुझे तो जकड़ा गया था। मुझे उस दिन किसने जकड़ा था? जिसने जकड़ा था वही तो सब्जेक्ट है। मान लीजिए मैं कहूं कि मुझे उस दिन राहुल ने जकड़ा था, इसका मतलब राहुल सब्जेक्ट है। तो जब W H family member subject के बारे में ही पूछ रहा है, यानी किसी क्वेश्चन में सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है कि किसी काम को किसने किया था, ऐसे में तो ये कैटेगरी यूज होगी। किसने, किसने किया था, कौन था वो जिसने मुझे जकड़ा था? Who had, who had cleansed, clinch की थर्ड फॉर्म क्लिंच्ड, किसे? मुझे, मी उस दिन, that day. Who had clinched me that day. किसने अपना काम पूरा नहीं किया था? नेगेटिव भी है सेंटेंस, इंटरोगेटिव भी है, नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, ठीक है। सब्जेक्ट कौन है? पूरा करना, यहां पर पहले तो यह समझ लो क्रिया क्या है। क्रिया है पूरा करना, पूरा करना मतलब कंप्लीट करना, ठीक है। किसने अपना काम पूरा नहीं किया था? जिसने नहीं किया था वही तो सब्जेक्ट है, क्योंकि काम को तो सब्जेक्ट ही करता है, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है। तो जब सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है और सेंटेंस नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, तो ये कैटेगरी यूज होगी। किसने, यानी कौन था वो, हु, किसने अपना काम पूरा नहीं किया था, हु हैड नॉट कंप्लीटेड, पूरा करना को कंप्लीट करना कहते हैं, कंप्लीट की थर्ड फॉर्म कंप्लीटेड, अपना काम, his work, who had not completed his work. Simple. एक दिन पापा ने हमें मजबूत रस्सी से बांध दिया था। तो बांध दिया था यानी बांधा था। देखिए, बांध दिया था लिखूं या बोलूं या फिर बांध बांधा था बोल दूं, बात तो एक ही है। एक दिन पापा ने हमें मजबूत रस्सी से बांधा था या बांध दिया था, बात एक ही है। कुल मिला के ये पास्ट का परफेक्ट टेंस है, क्योंकि जो सब्जेक्ट है पापा, उन्होंने किसी काम को कर दिया था, फिनिश कर दिया था, यानी कर चुके थे वो उस काम को, चुका था। सेंस को देखना है। एक दिन वन डे पापा को हम पापा, फादर, डैड जो कहना चाहें कह सकते हैं, सब्जेक्ट है और ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। पापा हैड, पापा ने क्या काम किया था? बांधने का, बांधने को टाई करना कहते हैं, टी आई ई टाई, उसकी third form tied. पापा हैड टाइड किसे, किसे बांधा था? हमें बांधा था, अस। किस चीज से बांधा था? मजबूत रस्सी से, with a strong rope. पापा had tied us with a strong rope. आप चाहें तो वन डे को सेंटेंस के एंड में भी ले जा सकते हैं। हिंदी में भी तो हम ऐसा कह सकते हैं ना, पापा ने हमें मजबूत रस्सी से बांध दिया था एक दिन, एक दिन को हम एंड में कह सकते हैं। उसी तरह से इंग्लिश में पापा had tied us with a strong rope one day, इस तरह से सेंटेंस को बनाएंगे। मुझसे किस लड़के ने किताब ली थी? यहां पे आ गया ली थी, ली थी, दी थी, की थी, लिया था, दिया था, किया था, चुका था, चुकी थी, चुके थे, पास्ट का परफेक्ट टेंस, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। मुझसे किस लड़के ने किताब ली थी? जिसने ली थी वो ही तो सब्जेक्ट है, क्योंकि सब्जेक्ट ही काम को करता है। वो सब्जेक्ट है कोई लड़का, तो किस लड़के ने ली थी? तो उसी लड़के के बारे में पूछा जा रहा है। तो स्पेशल केस में इस तरह से सेंटेंस बनेगा। किस लड़के ने, यानी कौन था वो लड़का, विच बॉय हैड लेना, ली थी, लेने को टेक कहते हैं, taken, which boy had taken, किस लड़के ने ली थी, क्या ली थी? किताब, द बुक, किससे? मुझसे, फ्रॉम मी। ठीक है, तो अब तो आप tenses को काफी अच्छा समझने लग गए हैं, स्ट्रक्चर्स आपको पता है, तो बस इतने एग्जांपल्स फिलहाल कॉन्सेप्ट के लिए लेते हैं। अब मूव करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पे। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस भी बिल्कुल पास्ट कंटिन्यूअस टेंस जैसा ही होता है, बस फर्क सिर्फ इतना है कि रहा था, रही थी, रहे थे के साथ में समय से का जिक्र हो जाएगा, जैसे हमने प्रेजेंट परफेक्ट के कंटिन्यूअस टेंस में किया। और समय से, ये जो से है, इस से के लिए सिंस या फॉर में से किसी यूज का, किसी एक का यूज करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने प्रेजेंट के परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में किया। सेंटेंस है आपके सामने है, हम कई सालों से मिल रहे थे। कई सालों से, अगर ये ना होता और सिंपल सेंटेंस होता हम मिल रहे थे, तो आप बनाते we were meeting, past continuous tense की तरह, लेकिन समय से का जिक्र हो गया तो ये बन गया पास्ट का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। और इस टेंस में जो ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती है हैड बीन, नेगेटिव में हैड और बीन के बीच में नॉट आ जाता है। इंटरोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट से पहले हैड का यूज और बीन का यूज सब्जेक्ट के बाद में होता है। और नेगेटिव इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव सेंटेंस में आप ऑलरेडी जानते हैं नॉट का यूज हमेशा सब्जेक्ट के तुरंत बाद किया जाता है। कैसे बनाएंगे इस सेंटेंस को? हम कई सालों से मिल रहे थे, अफर्मेटिव सेंटेंस है, we had been meeting, we had been मीट मिलना, मीटिंग कब से? कई सालों से। तो पीरियड की बात हो गई, अवधि की बात हो गई, for many years. Next sentence, वो दो बजे से फुटबॉल नहीं खेल रहा था। नेगेटिव सेंटेंस है, नहीं खेल रहा था। कौन नहीं खेल रहा था? वो नहीं खेल रहा था, तो सब्जेक्ट है वो, वो कोई लड़का है तो ही, ही हैड नॉट बीन, खेलने को प्ले, प्लेइंग, क्या नहीं खेल रहा था? फुटबॉल, ऑब्जेक्टिव पार्ट में फुटबॉल। कब से नहीं खेल रहा था? दो बजे से, सिंस टू ओ क्लॉक। दो बजे से, किसी टाइम से की बात होती है तो क्या बोलते हैं? सिंस, सिंस टू ओ क्लॉक। पंद्रह साल से वो किस ऑफिस में काम कर रहा था? क्वेश्चन मार्क, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। किस ऑफिस में काम कर रहा था? इंटरोगेटिव सेंटेंस में डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या हो गया? किस ऑफिस में, क्या बोलते हैं इसे? डब्ल्यू एच फैमिली के वीडियो में बताया था, in which office, in which office had, वो काम कर रहा था, सब्जेक्ट है ही, हैड ही बीन, काम कर रहा था, यानी काम करने को क्या कहते हैं? वर्क, वर्किंग, वर्क के साथ में आईएनजी, वर्किंग पंद्रह साल से, ड्यूरेशन की बात हो गई फॉर फिफ्टीन इयर्स, है ना? Sentence simple. In which office had he been working for fifteen years? आप वहां कब से रह रहे थे? कब से, present perfect continuous tense में बताया था मैंने आपको, कब से आ गया, यानी समय से की बात हो गई। ऐसे केस में ये बन गया है पास्ट का परफेक्ट ContinuousTense, क्योंकि रहा था, रही थी, रहे थे आ गया। यहां पर क्रिया क्या है? रहना। आप वहां कब से रह रहे थे, रहना क्रिया है, रहने को हम कहते हैं लिव। सब्जेक्ट है आप, आप यानी कि यू। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इंटरोगेटिव। कब से को हम कहते हैं since when, had you, had उसके बाद सब्जेक्ट यू, बीन रहने को लिव, लिविंग कहां पर? वहां, लिविंग देयर, सिंपल। उसके बाद question mark, since when had you been living there. उसे दो महीने से कौन परेशान कर रहा था? यहां पर परेशान करना यह है क्रिया, परेशान करना, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं bother, B O T H E R, या फिर डिस्टर्ब। डिस्टर्ब करना भी परेशान करना ही होता है। तो परेशान करने का काम कौन कर रहा था? यहां पर देखिए आप, सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट के बारे में ही तो पूछ रहे हैं, कौन कर रहा था, परेशान कौन कर रहा था। तो जब सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहे हैं तो स्पेशल केस में इंटरोगेटिव हुआ ना ये सेंटेंस।
Who who had been bothering, bother मतलब परेशान करना, बॉदरिंग उसे, किसी लड़के को, हिम, बॉदरिंग हिम दो महीने से, for two months. Who had been bothering him for two months, who had been bothering him for two months. चलिए अब मूव करते हैं फ्यूचर के इनडेफिनेट Tense पे। Future indefinite Tense की पहचान होती है गा गे गी, क्रिया के साथ गा गे गी लगकर आता है। जैसे मैं जाऊंगा, वो आएगा, हम खेलेंगे, हम खाएंगे, उठेंगे, बैठेंगे, रोएंगे, हंसेंगे, नाचेंगे, गाएंगे। और यहां पर ऑक्सिलरी वर्ब will का यूज किया जाता है। ध्यान रहे, शैल का यूज अब tenses में नहीं किया जाता, बल्कि शैल का यूज केवल एज अ मॉडल वर्ब किया जाता है, जो कि आगे आप पढ़ेंगे। तो जैसे मान लीजिए मैं कहूं मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा तो सब्जेक्ट हूं मैं, I will, जाने को गो कहते हैं, I will go. वो आएगा, he will come. हम नाचेंगे, we will dance. आप देखोगे, you will see. तो tense बहुत सिंपल है, नेगेटिव में नॉट लग जाता है, सिंपल। कुछ सेंटेंसेस देखिए आपके सामने है, वो तुम्हें माफ कर देगा, यहां पर आ रहा है गा गे गी, ठीक है। कौन माफ कर देगा? वो, तो सब्जेक्ट है वो, ही, ही के बाद आता है विल, क्योंकि एक अफर्मेटिव सेंटेंस है, he will. यहां पर क्रिया क्या है? माफ करना। माफ करने को क्या कहते हैं? फॉरगिव। He will forgive तुम्हें, यानी कि आपको। He will forgive you. अब अगर इस सेंटेंस का नेगेटिव बनाना हो, वो तुम्हें माफ नहीं करेगा, वो तुम्हें माफ नहीं करेगा, he will not forgive you. क्या वो तुम्हें माफ कर देगा? विल, क्योंकि इंटरोगेटिव हो गया, will he forgive you. यहां पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर मैं यस या नो में दे सकता हूं। अगर मैं पूछूं कि क्या वो तुम्हें माफ कर देगा, तो आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो। क्या वो तुम्हें माफ नहीं करेगा? Will he not forgive you. Simple है, ठीक है। वो तुम्हें किस शर्त पर पैसे देगा? यहां पर बात हो रही है देने की, तो यहां पर जो क्रिया है वो है गिव। ये देखिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इस चीज को समझना। जैसे यहां पर भी देगा आ रहा है, लेकिन माफ कर देगा, यानी माफ करना यहां पर क्रिया है, देना क्रिया नहीं है, कुछ दे नहीं रहे हैं। माफ कर देगा का मतलब ये नहीं कुछ दे रहे हैं, माफ करना वहां पर क्रिया है, जबकि यहां पर पैसे देने की बात हो रही है, तो गिव यहां पर क्रिया है, ठीक है। कौन माफ, अ, कौन पैसे दे देगा? वो, तो सब्जेक्ट तो है ही। किस शर्त पर?
इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इंटेरोगेटिव किस शर्त पर, इसके लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या यूज किया जाएगा? On which condition. W H family member के वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे ऐसे फॉर्मेशंस बताए थे। On which condition will he, subject है वो, विल ही, वर्ब क्या है? देना यानी give, will he give you क्या? Money, will he give you money. On which condition will he give you money, वो तुम्हें किस शर्त पर पैसे देगा। मैं यहां एक गड्ढा खोदूंगा, खोदना यहां पर क्रिया है, गागेगी आ गया, फ्यूचर का इंडेफिनेट टेंस, सब्जेक्ट हूं मैं, आई विल, खोदने को कहते हैं डिग, आई विल डिग, मैं खोदूंगा, क्या खोदूंगा? एक गड्ढा, अ पिट, कहां पर? यहां, हियर। यहां पर मैं हियर से पहले ओवर हियर भी, ओवर भी कह सकता हूं, तो इस सेंटेंस को मैं दोनों तरीके से बना सकता हूं, I will dig a pit here या फिर I will dig a pit over here. Next sentence, चिंता मत करो, मैं तुम्हें इस काम की याद दिला दूंगा। यहां पर भी दूंगा आ गया, देगा, दूंगा, तो ऐसा नहीं है कि कुछ देने की बात हो रही है, यहां पर याद दिलाने की बात हो रही है। क्रिया है याद दिलाना, याद दिलाने को क्या कहते हैं सोचिए, रिमाइंड। किसी को कुछ याद दिलाना यानी किसी को कुछ रिमाइंड कराना, ठीक है। तो एक सेंटेंस तो ये अलग से है, चिंता मत करो, डोंट वरी। ये सेंटेंस तो सिर्फ इसलिए लिखा गया है क्योंकि एक सेंस बन रहा है इस पूरे सेंटेंस का। चिंता मत करो, मैं तुम्हें इस काम की याद दिला दूंगा, डोंट वरी। मैं तुम्हें इस काम की याद दिला दूंगा, अफर्मेटिव सेंटेंस है, कौन याद दिलाएगा? मैं दिलाऊंगा। आई विल, क्रिया है रिमाइंड, रिमाइंड यू, मैं तुम्हें याद दिला दूंगा, आई विल रिमाइंड यू इस बात की, ऑफ दिस वर्क। रिमाइंड एक ऐसी वर्ब है, एक ऐसी क्रिया है जिसके बाद वो प्रोनाउन या नाउन आता है जिसे याद दिलाया जाएगा। तुम्हें याद दिलाऊंगा ना, तो तुम आ गए, और उसके बाद रिमाइंड के बाद हमेशा प्रेपोजिशन ऑफ का यूज होता है, ये हमेशा आप ध्यान रखिए। आगे सेंटेंसेस बनाएंगे तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। कौन माफ करेगा तुम्हें? कम से कम वो तो तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। यहां पर आपके सामने दो सेंटेंस हैं। कौन माफ करेगा तुम्हें, गागेगी आ गया, माफ करना की बात हो रही है, जैसे माफ करना की बात यहां पर हो रही है, हाँ यहां पर हो रही थी, फॉरगिव, माफ करना मतलब फॉरगिव।
इस सेंटेंस में बताइए, माफ करने कौन करेगा माफ? कौन पूछ रहा हूं मैं, यानी सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है कि कौन माफ करेगा तुम्हें, कौन माफ करेगा। सब्जेक्ट के बारे में ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर पूछ रहा है। Who will forgive you, who will forgive you. अब इसके बाद कम से कम वो तो तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। कम से कम को क्या कहते हैं? अगर आपको नहीं पता है तो नोट कर लीजिए, एटलीस्ट, एटलीस्ट ये कहा जाता है, ठीक है। एटलीस्ट वो तो तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। नेगेटिव सेंटेंस है, माफ करना की बात हो रही है। ही विल, नेगेटिव में नॉट आता है, he will not forgive you, वो तुम्हें माफ नहीं करेगा। लेकिन यहां पर आ गया कभी, तो नहीं भी है कभी भी है, तो नॉट की जगह पे क्या आ जाना चाहिए? नेवर। नेवर का मतलब क्या होता है? कभी नहीं। He will never forgive you. तो ये पूरा सेंटेंस बना, who will forgive you, at least he will never forgive you. तो फ्यूचर का इंडेफिनेट टेंस तो बहुत सिंपल है, गागेगी, वर्ब के साथ गागेगी। अब मूव करते हैं फ्यूचर के ContinuousTense पे। future continuous tense की पहचान होती है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। जैसे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रहा है, रही है, रहे हैं, पास्ट कंटिन्यूअस में रहा था, रही थी, रहे थे, यहां पर रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। क्रिया के साथ आता है, जैसे वो जा रहा होगा, मैं खेल रहा होऊंगा, हम सो रहे होंगे, इस तरह के सेंटेंसेस। और यहां पर हमेशा जो ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती है विल बी होती है, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग के आती है, ठीक है। ये है, ये रूल्स हैं। और सब्जेक्ट कोई सा भी हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, सिंगुलर हो, प्लूरल हो, third person, first person, second person, सभी के साथ। जैसे future indefinite tense में विल लगता है, यहां पर लगता है विल बी। तो इसको यहां से हटा देता हूं क्योंकि इसका यहां पर कोई मतलब तो है नहीं, क्योंकि किसी भी सब्जेक्ट के साथ तो विल बी लगना है। लेकिन इस टेंस में अब इंपॉर्टेंट चीज आ गई है, वो है ये। देखिए, वैसे तो जो हम पढ़ रहे हैं वो फ्यूचर है, ठीक है। जब भविष्य की किसी बात के ऊपर हम कह रहे हैं कि वो कल खेल रहा होगा, यानी भविष्य में वो किसी काम को कर रहा होगा, ऐसे में तो आप विल का यूज करते हैं, ठीक है। यहां पर क्या कर रहे हैं आप, विल बी, ठीक है। लेकिन अगर उस सेंटेंस का सेंस भले ही उस सेंटेंस में आ रहा हो, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, लेकिन उस सेंटेंस का जो सेंस है वो या तो प्रेजेंट का दिख रहा है या पास्ट का दिख रहा है, ऐसे में विल का यूज नहीं बल्कि विल की जगह पे क्या यूज होगा, वुड। ये है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इस सेंटेंस में मैं कह रहा हूं वो दो बजे खेल रहा होगा, यहां पर रहा होगा आ गया, ठीक है।
सब्जेक्ट है वो, वो किसी काम को कर रहा होगा, जैसा कि फ्यूचर कंटिन्यूअस में होता है, और काम है खेलने का, ठीक है। अफर्मेटिव सेंटेंस है, अफर्मेटिव की तरह बनेगा कैसे? सब्जेक्ट ही, उसके बाद क्या आएगा अफर्मेटिव में? Will be, he will be, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है खेलना, खेलने को कहते हैं प्ले, प्ले के साथ ING playing, he will be playing दो बजे, एट टू ओ क्लॉक। जब भी हम किसी निश्चित समय की बात करते हैं, किसी टाइम की बात करते हैं कि इस टाइम पे, तो एट लगता है। वो जो सिंस या फॉर का यूज करते हैं वो तो किसी टाइम से होता है, किसी समय से। ये समय से की बात नहीं हो रही। मैं ये नहीं कह रहा हूं वो दो बजे से खेल रहा होगा, मैं कह रहा हूं वो दो बजे खेल रहा होगा। तो टाइम के साथ क्या लगता है? At. He will be playing at two o'clock. तो ये सेंटेंस दो बजे, दो बजे अभी दो तो नहीं बजे हैं, तभी तो मैं कह रहा हूं कि वो दो बजे खेल रहा होगा। दो बजे तो भविष्य की बात है। लेकिन अब इस सेंटेंस में देखिए, वो इस वक्त खेल रहा होगा, कितना इंपॉर्टेंट है। मैं ये थोड़ी कह रहा हूं कि वो शाम को खेल रहा होगा, या वो कल खेल रहा होगा, वो दो बजे खेल रहा होगा, या दो घंटे बाद खेल रहा होगा। मैं तो कह रहा हूं वो इस वक्त खेल रहा होगा। यानी कि भले ही यहां पर रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ रहा है जो कि फ्यूचर कंटिन्यूअस में आता है, लेकिन बात हो रही है प्रेजेंट की, इस वक्त की, इस पल की। तो प्रेजेंट की बात होते ही यहां पर विल नहीं बल्कि क्या यूज हो जाएगा? वुड। तो अफर्मेटिव सेंटेंस है, ही, ही के बाद वहां जैसे विल बी है, विल बी की जगह अब क्या हो जाएगा? वुड बी, क्योंकि विल बदल गया वुड में। ही वुड बी, और फिर बाकी तो सेम एज इट इज, खेल रहा के लिए प्लेइंग, इस वक्त के लिए हम क्या कह देते हैं? राइट नाउ, या फिर हम कह सकते हैं एट दिस टाइम। चलो मैंने यहां पर राइट नाउ लिख दिया, he would be playing right now. तो उम्मीद है आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि विल से देखिए कैसे वुड में चेंज हो गया जब हम किसी बात को प्रेजेंट में कर रहे हैं, भले ही सेंटेंस में आ रहा है रहा होगा, जो कि इस टेंस में आता है। हम अगले साल साथ रह रहे होंगे। अब यहां पर बात हो रही है अगले साल की, तो बात फ्यूचर की है। ये सेंटेंस अफर्मेटिव है, future continuous tense में है, क्योंकि रह, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे की बात हो रही है। यहां पर क्रिया है रहना, रहने को हम लिव कहते हैं। सब्जेक्ट है हम, वी, वी के बाद विल बी आएगा, जैसा कि अफर्मेटिव सेंटेंस में आ रहा है। वी विल बी, रहने को लिव कहते हैं, लिव के साथ आईएनजी लगाते हैं तो लिविंग हो जाता है। विल बी लिविंग, साथ, साथ को कहते हैं टुगेदर। अगले साल, नेक्स्ट ईयर।
अब ये सेंटेंस देखिए, क्या वो इस वक्त देहरादून जा रहा होगा? रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ गया, future continuous tense है, क्लियर। क्रिया है जाना, जाने को गो कहते हैं, सही है। सब्जेक्ट है वो, कोई लड़का है तो ही, यहाँ पर लड़का ही है क्योंकि तभी तो मैं कह रहा हूँ क्या वो इस वक्त देहरादून जा रहा होगा। अगर कोई लड़की होती तो मैं कहता क्या वो इस वक्त देहरादून जा रही होगी, तो ही है सब्जेक्ट, ठीक है। क्या से शुरुआत हो रही है? इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं, तो अंडरस्टूड है कि यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो यूज नहीं होगा। Will he be, will he be, जाने को गो, गोइंग, कहाँ जा रहा होगा? देहरादून, देहरादून इस वक्त, इस वक्त यानी राइट now या एट दिस टाइम। तो इस सेंटेंस को लिख लेते हैं, will he be going to Dehradun at this time. अब आप सोचेंगे कि सर आप यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है, क्या वो इस वक्त देहरादून जा रहा होगा? यहां पर तो इस वक्त की बात हो रही है, यानी प्रेजेंट में इस वक्त जा रहा होगा। मैं ये थोड़ी कह रहा हूं कि फ्यूचर में, भविष्य में, तो बिल्कुल सही, यहां पर विल का यूज नहीं होगा, क्या यूज होगा? वुड का। इसीलिए तो मैंने पहले इस सेंटेंस को लिखा ताकि आप समझ पाएं और आप खुद ही पकड़ लें कि देखिए यहां गलती हो रही है, विल नहीं, क्या यूज होगा? Would. Would he be going to Dehradun at this time. और बोलते वक्त भी ऐसे ही होता है, जब आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, सेंटेंसेस को एकदम पकड़ने लगेंगे, तो आप कभी भी विल बोल के यहां पर गलती नहीं करेंगे। हालांकि एक बात मैं आपको बता देता हूं कि इंग्लिश कॉन्वर्सेशंस में जब हम बोलते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि हम वुड का यूज नहीं करते, भले ही सेंस प्रेजेंट का आता है, हम विल का ही यूज करते हैं, क्योंकि सेंटेंस में होता है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। तो जब आप बोलते हैं तो एक बार को एक्सेप्टेबल है, लेकिन एग्जैक्ट ग्रामर मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप आगे जब इंग्लिश अच्छे से सीखें तो आप सही इंग्लिश बोलना सीखें। अब कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। ये चारों सेंटेंसेस में आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। छह बजे बस निकल रही होगी, छह बजे यानी कि फ्यूचर की बात है, भविष्य की बात है, ठीक है, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। निकलने को हम लीव कहते हैं, सब्जेक्ट है bus. The bus will be, the bus will be leaving at six o'clock. Simple. Six o'clock की जगह पे मैं सिक्स भी कह सकता हूं, अंडरस्टूड है। The bus will be leaving at six, clear. छह बजे बस निकल रही होगी। अब यहां पर देखिए, जल्दी जाओ, बस निकल रही होगी, हरी अप या गो फास्ट, इस तरह से कह सकते हैं ना, सेंस के हिसाब से। अब ये है मेरा मेन सेंटेंस, बस निकल रही होगी, जल्दी जाओ, बस निकल रही होगी। तो बस निकल रही होगी, भविष्य की बात थोड़ी कर रहा हूं मैं, तो अभी की बात कर रहा हूं कि बस निकल रही होगी, जाइए बस को पकड़िए। तो फ्यूचर की तो बात ही नहीं हो रही। जब फ्यूचर की बात नहीं हो रही है तो विल की जगह क्या यूज होगा? वुड, क्योंकि बात तो प्रेजेंट की हो रही है। The bus would be leaving.
अब इस सेंटेंस में देखिए, बस पक्का निकल रही होगी, यहां पर भी आगे रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, सब्जेक्ट है बस, निकलना हो गया लीव, ठीक है। लेकिन यहां पर एक चीज आ गई, पक्का। जब ये पक्का आ जाता है ना, किसी चीज की श्योरिटी की बात हो जाती है, तो ऐसे केस में वुड नहीं, वुड की जगह पर फिर क्या आ जाता है, मस्ट। देखिए कैसे, the bus must be leaving, the bus must be leaving. तो वुड की जगह पे क्या आ गया, मस्ट आ गया। और जब सेंटेंस में आ जाए शायद, बस शायद निकल रही होगी, तो वही रहा होगा, रही होगी, रहे होगे, फ्यूचर का ContinuousTense, निकलना वही लीव, सब्जेक्ट है बस, लेकिन शायद आ गया। ऐसे में वुड की जगह पे क्या हो जाएगा, शायद के लिए माइट या फिर may. The bus may be leaving या फिर the bus might be leaving, और यहां तक कि the bus could be leaving, ऊपर लिख देता हूं। तो जब हम संभावना की बात करते हैं तो कुड, माइट या मे, इनमें से किसी का भी यूज कर लेते हैं। अब आप समझे, कुछ नई चीज आपको पता लगी, पक्का के लिए मस्ट और शायद के लिए मे, माइट या कुड। इसी तरह से फ्यूचर के परफेक्ट टेंस में भी यही होता है कि अगर सेंटेंस में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, लिया होगा, दिया होगा, ली होगी, दी होगी, की होगी, आया होगा, गया होगा, उठा होगा, बैठा होगा, रोया होगा, सोया होगा, नाचा होगा, गाया होगा, इस तरह से आए फ्यूचर परफेक्ट में। लेकिन अगर सेंटेंस में फ्यूचर के बजाय प्रेजेंट या पास्ट का बोध हो रहा हो, ऐसा लग रहा हो जैसे कि सेंटेंस तो फ्यूचर में है ही नहीं, ऐसे में विल की जगह क्या यूज करना होगा, वुड। एग्जाम्पल्स देखिए, वो पांच बजे खेल चुका होगा, चुका होगा, चुका होगा आ गया फ्यूचर का परफेक्ट टेंस। इस टेंस में हमेशा ध्यान रखिए सब्जेक्ट चाहे जो भी हो, हमेशा ऑक्सिलरी वर्ब विल हैव का यूज होता है। और कभी गलती मत करिएगा, जब भी कोई वर्ब दो वर्ड्स की होती है बीच में लगता है नॉट, ये हमेशा ध्यान रखिए। वो पांच बजे खेल चुका होगा, अफर्मेटिव सेंटेंस है, सब्जेक्ट है ही, वो खेल चुका होगा, खेलना यहां पर क्रिया है, play. He will have, will have के बाद क्या आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म। परफेक्ट टेंस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है किसी भी परफेक्ट टेंस में। ही विल हैव प्लेड पांच बजे, एट फाइव ओ क्लॉक, फाइव भी कह सकते हैं, फाइव ओ क्लॉक की जगह केवल five. He will have played at five. अब ये सेंटेंस तो फ्यूचर में था, क्योंकि पांच अभी बजे कहाँ हैं, तभी तो मैं कह रहा हूं वो पांच बजे खेल चुका होगा, पांच तो बजेंगे आगे यानी फ्यूचर में, तभी तो मैंने विल हैव का यूज किया। लेकिन इस सेंटेंस में देखिए, जब मैं कहता हूं वो अब तक खेल चुका होगा, यानी अब तक मतलब इस समय तक, ये जो प्रेजेंट है इस समय तक तो वो खेल चुका होगा, यानी ये तो बीते कल की बात हो गई, यानी खेलने का काम तो वो ऑलरेडी कर चुका होगा बीते कल में, इस पल से भी पहले, तो फ्यूचर की तो बात ही नहीं हो रही। ऐसे में विल हैव की जगह पे क्या आ जाएगा, विल की जगह पे हो गया वुड, ही वुड हैव, और बाकी सेंटेंस तो बिल्कुल वैसे ही बनेगा, ही वुड हैव प्लेड। अब तक, अब तक को क्या कहते हैं, बाय नाउ। तो आपने देखा कितना इंटरेस्टिंग हो गया, विल हैव की जगह पे वुड हैव का यूज हो रहा है, क्योंकि सेंटेंस में भविष्य में किसी काम को कर चुके होने की बात नहीं हो रही है, बल्कि अब तक हो चुका होगा वो काम। कल सुबह वो अमेरिका निकल चुका होगा। कल सुबह के लिए तो मैं सिंपली कह दूं टुमारो मॉर्निंग, ये हो गई बात। अच्छा, कल सुबह वो अमेरिका निकल चुका होगा, तो कल सुबह यानी कि फ्यूचर की ही बात हो रही है। चुका होगा, चुकी होगे, चुके होंगे। निकलना, निकलने को लीव कहते हैं। कौन निकल चुका होगा, वो निकल चुका होगा। ही विल हैव लेफ्ट, लीव की थर्ड फॉर्म होती है left. He will have left कहां के लिए, अमेरिका के लिए, for America. Tomorrow morning he will have left for America. क्या वो 2025 तक ग्रेजुएशन कर चुकी होगी? चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। शुरुआत हो रही है क्या से। इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। तो क्या के लिए व्हाट का तो यूज तो होगा नहीं, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, ये तो यूज होगा नहीं, सीधा विल से शुरुआत होगी। सब्जेक्ट है वो, चुकी होगी बोल दिया, इसका मतलब किसी लड़की की बात हो रही है, तो शी, विल शी हैव कर चुकी होगी ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन करने को ग्रेजुएट एक वर्ड है जिसका मतलब होता है ग्रेजुएशन करना, तो उसकी थर्ड फॉर्म होती है graduated. Will she have graduated 2025 तक, बाय 2025। अच्छा, यहां पर आप एक चीज नोट करिएगा, देखिए इंटरोगेटिव सेंटेंस है, विल कहा, उसके बाद सब्जेक्ट कहा, उसके बाद हैव लगाया, उसके बाद हमने क्या कहा, सीधा वर्ब की थर्ड फॉर्म, और क्रिया होती है ग्रेजुएट, जैसा मैंने आपको बताया उसकी थर्ड फॉर्म ग्रेजुएटेड। लेकिन आप चाहें तो एक काम और कर सकते हैं, करना को आप, वर्ब को आप करना समझ लीजिए, करना मतलब डू, तो डू की थर्ड फॉर्म होती है डन। तो मैं एक काम कर सकता हूं, हैव के बाद यहां पर लिख सकता हूं done. Will she have done, क्या वो कर चुकी होगी, क्या, ग्रेजुएशन, क्योंकि ग्रेजुएशन ये एक नाउन भी है। तो जिन्हें थोड़ा सा आइडिया है आप इस सेंटेंस को दो तरीके से बना सकते हैं। एक तरीका तो ये है, will she have graduated by 2025, या फिर will she have done graduation by 2025। Next sentence, आप में से कितने अगले साल तक जॉब पा चुके होंगे। इस सेंटेंस को आपको बनाना है, आप चाहे तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं, रिलैक्स होकर के सोचिए और बनाइए।
चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, ठीक है, फ्यूचर का परफेक्ट टेंस है। क्या करने की बात हो रही है, किस काम को करने की बात हो रही है, जॉब को पाने की बात हो रही है। पाने को हम कहते हैं फाइंड, जॉब फाइंड करना, पाना, या गेट, गेट भी यूज कर सकते हैं। इसकी थर्ड फॉर्म फाउंड होती है। फाउंड का यूज करेंगे क्योंकि इस टेंस में तो हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है, ठीक है। सेंटेंस इंटरोगेटिव है। अब जब मैं आपसे पूछ रहा हूं आप में से कितने अगले साल तक जॉब पा चुके होंगे, तो आप कह सकते हैं हम पांच लोग जॉब पा चुके होंगे। यानी सब्जेक्ट कौन हुए फिर, पाने का काम किसने किया, हम पांच लोगों ने। यानी जब मैं कह रहा हूं आप में से कितने, तो मैं सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहा हूं कि कौन है वो लोग जो पा चुके होंगे जॉब। ऐसे में सेंटेंस इंटरोगेटिव है, लेकिन स्पेशल केस में आएगा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर जो कि सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रही है। डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या है, आप में से कितने। डब्ल्यू एच की वीडियो में बताया था क्या कहते हैं आप में से कितने को, हाउ मेनी ऑफ यू। उसके बाद विल हैव. अच्छा यहां पर विल हैव ही आएगा ना, एक बार देख लीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि वुड हैव आएगा। सोचिए आप में से कितने अगले साल तक जॉब पा चुके होंगे, अगले साल तक, फ्यूचर की बात हो रही है, इसका मतलब विल हैव ही आएगा। How many of you will have, verb की third form found the job, क्या पा चुके होंगे job. How many of you will have found the job अगले साल तक, by next year. How many of you will have found the job by the next year. मेरे पापा घर पहुंच चुके होंगे। इस सेंटेंस को देखते हैं, आपने तुरंत सोच लिया चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, ठीक है, फ्यूचर का परफेक्ट टेंस है, क्लियर। और सब्जेक्ट कौन है, पहुंचने का काम कौन कर चुका होगा, मेरे पापा, तो सब्जेक्ट है मेरे पापा, माय फादर। अब सवाल ये है कि क्या ये सेंटेंस फ्यूचर में है या प्रेजेंट की बात कर रहा है? मेरे पापा घर पहुंच चुके होंगे। ऑब्वियसली अगर मैं आपसे कहूं कि मेरे पापा घर पहुंच चुके होंगे, यानी कि प्रेजेंट में इस पल से पहले ही पहुंच चुके होंगे, तो एक तरह से जो ये पहुंचने का काम ये हो चुका होगा, तो ये पास्ट हो गया। ऐसे में विल हैव नहीं बल्कि क्या यूज होगा, would have. My father would have, पहुंचने को क्या कहते हैं, रीच। रीच की थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म लगती है हमेशा, रीच कहां, घर, home. My father would have reached home. हम शाम को दिल्ली पहुंच चुके होंगे। अब यहां पर कह दिया देखो शाम को, तो शाम तो अभी हुई नहीं है, ये तो फ्यूचर की बात है। ऐसे में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, विल हैव का यूज होगा, वुड हैव का नहीं होगा। यहां पर भी वर्ब है पहुंचना, सब्जेक्ट है हम, वी विल हैव रीच्ड, कहां पहुंच चुके होंगे, दिल्ली, दिल्ली, शाम को, इन दी इवनिंग।
अब हम मूव करते हैं हमारे last tense future perfect continuous tense पे। Future perfect continuous tense की पहचान तो वैसी होती है future continuous tense की तरह, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, लेकिन जैसे present perfect continuous tense या past perfect continuous tense में होता है समय से, उसका जिक्र हो जाएगा। और से के लिए प्रेजेंट और past perfect continuous tense में तो आप जानते हैं सिंस का यूज होता है एक निश्चित समय से, और फॉर का यूज होता है तब जब हम कहते हैं किसी ड्यूरेशन से, किसी अवधि से। लेकिन यहां पर इस tense में सिंस और निश्चित समय से के लिए सिंस या फ्रॉम, इन दो का यूज होता है। लेकिन इन दोनों के यूज में एक बहुत ही बारीक सा फर्क है जो आप समझ पाएंगे इन दोनों सेंटेंसेस की मदद से। यहां पर भी वही कॉन्सेप्ट है कि will would में चेंज हो सकता है अगर सेंटेंस में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ रहा है, लेकिन सेंस फ्यूचर का नहीं आ रहा है, प्रेजेंट या पास्ट का आ रहा है। अब इन दोनों सेंटेंसेस को आप ध्यान से देखिए। पहला सेंटेंस है, कल वो सुबह से पढ़ रही होगी। कल यानी फ्यूचर की बात हो रही है, ठीक है। रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ गया, आपके दिमाग में तुरंत आया ये कंटिन्यूअस है, फ्यूचर कंटिन्यूअस। लेकिन जैसे ही आपने देखा सुबह से, यहां पर समय से की बात हो गई, आपने तुरंत पकड़ लिया इसको कि ये फ्यूचर का परफेक्ट Continuous Tense है, ठीक है, ये तो क्लियर हो गया। अब जब हम इस सेंटेंस को बनाएंगे तो देखिए कैसे बनाएंगे। कल, टुमारो, वो सुबह से पढ़ रही होगी, अफर्मेटिव सेंटेंस है। शी, क्योंकि वो एक लड़की है, she will have been, इसमें जो ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती है तीन वर्ड्स की, देखिए will have been, she will have been, पढ़ना क्रिया है पढ़ना, स्टडी उसके साथ आईएनजी, स्टडिंग, उसके बाद सुबह से। अब यहां पर पॉइंट है कि सिंस यूज करूं, देखिए सुबह से जब हम कहते हैं तो प्रेजेंट और past perfect continuous tense में तो हमने कहा सिंस मॉर्निंग, यहां पर क्या कहेंगे ये इंपॉर्टेंट है। तो पहले सेंटेंस को उतना बना लेते हैं, वो पढ़ रही होगी, she will have been studying, ये तो क्लियर है। अब ये समझने वाली बात है कि ये जो सुबह है ये आ चुकी है या आएगी। कल वो सुबह से पढ़ रही होगी, कल वो सुबह से पढ़ रही होगी, तो वो जो सुबह है वो तो कल आएगी, यानी फ्यूचर में आने वाली सुबह है, यानी फ्यूचर के समय से की बात हो रही है। और आपको मैं ये बता दूं कि सिंस का यूज हम तब करते हैं जब बीते समय से, बीते समय से की बात होती है।
और फ्रॉम का यूज कब करते हैं? जब आने वाले समय से, यानी भविष्य के समय से की बात होती है। अब यहां पर हम देखें तो ये सुबह तो आएगी भविष्य में, इसलिए यहां पर फ्रॉम का यूज होगा और तब हम कहेंगे from morning. Tomorrow she'll have been studying from morning. ठीक है, अब इस बात को, जो ये फर्क है फ्रॉम और सिंस का, इस बात को आप इस सेंटेंस से बेहतर समझेंगे। सेंटेंस देखिए, वो सुबह से पढ़ रही होगी। मान लीजिए आप मुझसे पूछें कि वो क्या कर रही होगी और मैं आपसे कहूं वो सुबह से पढ़ रही होगी, तो सोचिए वो सुबह से पढ़ रही होगी, कौन सी सुबह? क्या ये कल आएगी ये सुबह? नहीं, ये तो आज की सुबह की बात हो रही है। मैं क्या कह रहा हूं, वो सुबह से पढ़ रही होगी, यानी इस वक्त जो समय हुआ है, इस वक्त से पहले वो सुबह आ चुकी है, उस सुबह से लेकर अब इस समय वो क्या कर रही होगी? पढ़ रही होगी। तो यहां पर रहा होगा, रही होगी, रहे होगे आ रहा है और समय से भी आ रहा है, यानी कि future perfect continuous tense में दिख रहा है। लेकिन ये सुबह तो बीत चुकी है, इसलिए चूंकि बीत चुकी है, ऐसे में पास्ट को बता रही है, पास्ट का बोध करा रही है, बीते समय का बोध करा रही है। ऐसे में will have been की जगह पे, विल की जगह पे क्या आएगा? वुड। और सुबह से, चूंकि बीते हुए सुबह की बात हो रही है और बीते हुए समय से जब होता है, ऐसे में हम सिंस का यूज करते हैं। और प्रेजेंट और Past Perfect Continuous Tense में जितने भी सेंटेंस में समय से की बात हुई थी, वहां पर वो समय ऑलरेडी वो समय बीत चुका था, उस समय से की बात होती थी, इसलिए हमेशा सिंस का यूज होता था। लेकिन यहां पर इस सेंटेंस में आपने देखा फ्रॉम का यूज किया। इस सेंटेंस में she would have been studying since morning. तो अब आप इस बात को, मुझे पूरी उम्मीद है आप समझ चुके हैं कि जब आने वाले समय से की बात होती है, कल वो सुबह से पढ़ रही होगी, आने वाले समय में किसी पॉइंट इन टाइम से बोलते हैं, तब होता है फ्रॉम। और जब हम बीते हुए समय से बोलते हैं तो होता है सिंस। और साथ में चूंकि बीते हुए समय से अब तक वो पढ़ाई पढ़ रही होगी, ऐसे में फ्यूचर में किसी काम को कर रही होगी ऐसा नहीं बताया गया है, इसलिए विल की जगह क्या यूज हो गया? वुड। अब देखिए आपके सामने दो और सेंटेंस हैं। अगले साल मई में, यानी फ्यूचर की बात हो रही है, ठीक है, अगले साल मई में हम इस कंपनी में दो साल से काम कर रहे होंगे, यानी हमारे दो साल कंप्लीट हो जाएंगे। हम इस कंपनी में दो साल से, यानी समय से काम कर रहे होंगे, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ गया, और समय से का जिक्र हो गया। फ्यूचर का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अगले साल मई में, नेक्स्ट ईयर इन मे।
हम सब्जेक्ट है हम, we, we will have been, हम वी विल हैव बीन काम कर रहे होंगे। काम करने को वर्क कहते हैं, डब्ल्यू आर के वर्क, ये क्रिया है, इसके साथ में I N G working. कहां पर? इस कंपनी में, इन दिस कंपनी। कब से? दो साल से। सिंस आएगा, फ्रॉम आएगा, फॉर आएगा। अब आप देख रहे हैं दो साल से, दो साल तो एक ड्यूरेशन है, यहां तो सिंस या फॉर, सिंस या फ्रॉम तो आ ही नहीं सकता, तो क्या आएगा? फॉर आएगा, क्योंकि फॉर का यूज ड्यूरेशन के लिए करते हैं, फॉर टू इयर्स। कितना इंटरेस्टिंग सेंटेंस बना। Next year in May will have been working in this company for two years. और मैं आपको बता दूं, ऐसे ना वी विल हैव बीन ऐसे नहीं कहते, वी विल को कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं और क्या कह देते हैं? Will, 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 will have been working. तभी तो एक स्पीड आती है बोलने में। Next year in May will have been working in this company for two years. Next sentence, मुझे लगता है, मुझे लगता है के लिए तो ठीक है आई थिंक, मुझे लगता है आई थिंक, ये तो अलग हो गया। वो 2017 से मेरी वीडियोस देख रहा होगा। अब ये है 2022 और वो 2017 से मेरी वीडियोस देख रहा होगा, तो भले ही यहां पर आ रहा है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, कंटिन्यूअस। साथ में 2017 से समय की बात भी हो रही है, तो समय से भी आ गया, तो इसका मतलब फ्यूचर का परफेक्ट ContinuousTense है। लेकिन वो 2017 से मेरी वीडियोस देख रहा होगा, आज इस पल में ना, इस पल से पहले है वो 2017, तो 2017 से देख रहा होगा, तो बीते हुए समय से ऐसे में क्या यूज करेंगे? सिंस। फ्रॉम तो यूज नहीं करेंगे क्योंकि बीते हुए समय से के लिए हम क्या यूज करते हैं? सिंस, सिंस 2017। लेकिन इस सेंटेंस में आने वाले फ्यूचर में किसी काम को सब्जेक्ट किसी पर्टिकुलर समय से कर रहा होगा ऐसा तो नहीं बताया गया, तो फ्यूचर की जब बात ही नहीं हो रही है, ऐसे में विल की जगह क्या आ जाएगा? वुड। तो विल हैव बीन की जगह क्या आएगा? वुड हैव बीन। वो ही वुड हैव बीन, क्रिया क्या है, वर्ब क्या है? देखना। देखने को वॉच कहते हैं। वीडियोस को जब आप देख रहे होते हैं तो वीडियोस के लिए तो वॉच वर्ड का यूज करते हैं। वॉच के साथ आईएनजी, वॉचिंग क्या देख रहा होगा? मेरी वीडियोस, माय वीडियोस 2017 से, सिंस 2017। I think he would have been watching my videos since 2017। अब हमने सभी कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया है।
एक आइडिया तो हमने ले लिया है। मैं जानता हूं कि tense एक बहुत टफ टॉपिक माना जाता है, लेकिन अगर आप रूल्स के हिसाब से चलेंगे तो आप कभी मिस्टेक नहीं कर सकते। मैंने ये पूरी कोशिश की है कि इस वीडियो में मैं हर तरह से हर tense को बारीकी से आपको समझाऊं, लेकिन फिर भी मेरी लिमिटेशन है क्योंकि इतने कम समय में सभी tenses के बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेना तो पॉसिबल नहीं है। तो मैं प्रैक्टिस एक्सरसाइज में बहुत सारे सेंटेंसेस आपको दूंगा जिससे कि आप खूब प्रैक्टिस करें और परफेक्शन लाएं। तो फिलहाल आज के लिए यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, कम से कम एक व्हाट्सएप या फेसबुक ग्रुप में, ताकि देश के छोटे से छोटे गांव के स्टूडेंट्स तक ये वीडियोस पहुंचे और वो भी इंग्लिश सीखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।